ठीक है, कैसे करना चाहिए इसको? सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये देखते हैं कि शहरी भूमि उपयोग, शहरी भूमि उपयोग क्या है ये हमें देखना है। ठीक है, इसके लिए क्या किया जा रहा है, जल निकायों से क्या कर रहे हैं, भूमि को निकाल रहे हैं। ठीक है, कैसे? आपने देखा होगा शहरों में अब क्या हो रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर की डिमांड काफी ज्यादा बढ़ रही है, तो जो वाटर बॉडीज है या नेचुरल आप कह सकते हो नदियां जो है उनके कैचमेंट में भी विस्तार हो रहा है, झीलों को नष्ट किया जा रहा है। चेन्नई केस स्टडी कई याद होगी, मन अब याद आ रहा होगा काफी, है ना। तो कैसे जल निकाय से भूमि निकाली जा रही है, ठीक है, इसके क्या पर्यावरणीय प्रभाव है, ऐसा करने से क्या इसके पर्यावरणीय इंपैक्ट है, आपको उदाहरण के साथ बताना है, वो भी डेढ़ सौ वर्ड में। ऐसे क्वेश्चन में अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है आपके पास, कम लिखना है लेकिन डायमेंशन कवरेज ज्यादा करनी है, यानी पैराग्राफ नहीं चलेगा यहाँ पे। पैराग्राफ लिखने की तो तीन पैराग्राफ में आपकी बात खत्म हो जाएगी, यहाँ पे फ्लो चार्ट बुलेट पॉइंट पे लिखना पड़ेगा, और डाइवर्सिटी कवर करो पांच सात डाइवर्सिटी एटलीस्ट, उससे ज्यादा फायदा होगा। तो इसके तीन पार्ट कौन से हैं? एक तो शहरी भूमि उपयोग, एक पार्ट ये है जिन पे आपको बातें करनी है, दूसरा जल निकाय से भूमि निकालने वाली बात है, इसके क्या क्यों निकाला जा रहा है, तीसरा इसके प्रभाव क्या है। तीन इंपॉर्टेंट इसके बॉडी पार्ट में आपके पार्ट हो गए हैं। ऐसे क्वेश्चन में इंट्रो जब भी शुरू करो, आपके पास बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आपके पास यूएनओ की बहुत सारी रिपोर्ट है, एफएओ की रिपोर्ट है, यूएन के बहुत सारे कन्वेंशन इस पे चल रहे हैं, भारत सरकार या भारत के अंदर ऐसी बॉडीज है जो इस बारे में लेकर बात करती है। भारत में जैसे एक सीएससी है जो सेंटर फॉर इन्वायरमेंट ऐसा कुछ करके है ना, एक संस्था है, वो भी है, और भी बहुत सारी संस्थाएं इन्वायरमेंट की बॉडीज वाली संस्थाएं, उनका आप इंट्रोडक्शन शुरुआत करना बहुत अच्छा माना जाएगा। जैसे अभी जो, जो हम बात कर रहे हैं इसमें बहुत सारी चीजें याद आ रही है इसमें, तो इसमें आईपीसीसी की रिपोर्ट भी आप डाल सकते हो। उन्होंने भी ऐसा माना है कि भूमि उपयोग के परिवर्तन के कारण ही आगे क्या हो रहा है, जलवायु परिवर्तन आ रहा है। आ, कुछ भी नहीं आया तो बना के क्रिएट कर लो यार, उससे फर्क नहीं पड़ेगा, ये तो आपकी इनोवेशन माना जाएगा, कैसे आप शुरू कर सकते हो। तो इसमें मैं इंट्रो दो तीन चीजों से शुरू कर सकता हूं। तो एक तो जो यूएन का बना हुआ है, यूएन का क्या, यूएन का बना हुआ है ना, कौन सा, मरुस्थलीकरण, मरुस्थलीकरण रोकथाम जो एक कन्वेंशन बना हुआ है, रोकथाम कन्वेंशन अभी समय जो बना हुआ है, उससे शुरू कर सकते हैं। या यूएन क्या बोलते हैं उसको, सीसीडी ऐसा कुछ करके है ना, वहां से शुरू कर सकते हो। उन्होंने भी इस बारे में काफी बताया है कि जो बंजर भूमि हो रही है ना आजकल, ना केवल शहरी, उसमें सारा उसमें कॉन्सेप्ट आता है, इससे शुरू कर सकते हैं। या फिर हम शुरू कर सकते हैं आईपीसीसी के अनुसार कि आईपीसीसी की हाल ही रिपोर्ट में, अब कई बच्चे बोलेंगे कि सर शॉर्ट में लिख सकते हैं क्या, जीएस में शॉर्ट में लिख लेना इसको, जैसे आपने लिखा अभी आईपीसीसी, इतना टाइम नहीं होता, लिख सकते हो, इंग्लिश का वर्ड भी शॉर्ट में लिख सकते हैं, कोई बुराई नहीं है। हाँ, एसे राइटिंग में जाओ तो एसे राइटिंग में गलती मत करना, एसे राइटिंग में इंग्लिश के शॉर्ट वर्ड यूज नहीं करने, यूज भी करने तो ब्रैकेट में करना, बड़े हिंदी में लिखने के बाद में। जीएस में चारों में चल सकते हैं फास्टली, है ना, ठीक है। लेकिन जैसे कई बार ऐसे वर्ड आते हैं जहां पे शॉर्ट में नहीं लिखना चाहिए, जैसे सुप्रीम कोर्ट को कई बच्चे एससी लिखते हैं, सुप्रीम कोर्ट को एससी शॉर्ट में लिखते हैं, वो अच्छा नहीं, नहीं माना जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय लिखो आप, या माननीय सर्वोच्च न्यायालय, है ना। थोड़ा सा कुछ शब्दों पे ध्यान रखना होगा कि कहाँ आपको <laughs> वेटेज देना है, कहाँ शॉर्ट करना है। जैसे यहाँ आईपीसी चल जाएगा, एग्जामिनर समझ जाएगा कि क्या कहना चाह रहे हो। अब इसको inter government panel climate change वो लिखोगे तो आपका टाइम जाएगा, तो शॉर्ट कर सकते हैं।
तो आईपीसीसी के अनुसार भी हमने देखा इसकी सिक्स रिपोर्ट आ चुकी है, असेसमेंट रिपोर्ट, उसमें भी ऐसी चर्चा है कि मतलब आजकल क्या हो रहा है, शहरी भूमि उपयोग में काफी बदलाव आया है और इसके कारण क्या हो रहा है, इस भूमि उपयोग में बदलाव आया है और इसके कारण क्या हो रहा है, इसके बहुत ज्यादा इन्वायरमेंट इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। ये आपका दो लाइन का तीन लाइन का इंट्रो हो गया। इंट्रो कैसे शुरुआत की हमने, अच्छी रिपोर्ट, इंडेक्स या कोई डाटा वगैरह उससे शुरू करना है, ठीक है। और भी एफएओ का भी डाटा कई बार आता है कि इतनी इससे क्या होगा आने वाले वक्त में वो होगा, कोई भी एक रिपोर्ट ले लो बस, है ना, इनोवेशन होना चाहिए आपके पास, ठीक है। ये तो हो गया अपने इंट्रो का पार्ट हो गया। अब आते हैं हम बॉडी पार्ट पे। बॉडी पार्ट की तीन डिमांड हमें कवर करनी है, ठीक है। बॉडी पार्ट की इसमें तीन डिमांड पूछी गई है, नंबर वन डिमांड, दूसरी और थर्ड। ये तीनों डिमांड कवर करोगे तभी अच्छे मार्क्स मिलेंगे। पहले डिमांड क्या है, शहरी भूमि उपयोग। तो थोड़ा सा इसके बारे में बताओ, शहरी भूमि उपयोग के बारे में बताओ। शहरी भूमि उपयोग, अब भूमि उपयोग क्या है, इसमें दो चीजें ले सकते हैं। जैसे एक, एक परंपरागत रूप से देखें, एक आज देखें। जैसे हम दिल्ली का एग्जाम्पल लें, कोई केस स्टडी ले सकते हैं दिल्ली की। जैसे आज से 20-30 साल पहले या 50 साल पहले देखें तो वहां पे शहरी भूमि उपयोग में क्या था, एकदम घने वन भी हो सकते हैं आसपास, सड़कों के किनारे, या पुरानी दिल्ली में, या आप नई दिल्ली में तो अभी भी अच्छे, मतलब आप देखोगे अच्छे पार्क वगैरह है वहां पे, है ना। तो वहां का भूमि उपयोग में अभी भी ये चीजें शामिल है। आप विशेषकर इंडिया गेट के आसपास, राष्ट्रपति भवन के आसपास देखोगे वहां पे काफी अच्छे पार्क और पेड़ पौधे मिलते हैं आपको, ना। शहरी भूमि उपयोग नॉर्मली ये बता रहा हूँ जैसे, तो पहले का लैंड यूज कैसा था, इसका मतलब पहले के भूमि उपयोग का मतलब क्या होता है, किसी भी एक पार्ट पर कितना, जैसे एक शहर की बात करें, कितनी, किस क्षेत्र में इंडस्ट्री है, कितने वहां पे वन है, है ना, कितने और इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे सड़कों का जाल है, इसको बोलते हैं भूमि उपयोग। यानी शहरों की भूमि उपयोग किस काम में आ रही है। तो आपने देखा परंपरागत हम शहर की एग्जाम्पल देके देखते हैं तो वहां का भूमि उपयोग, उसमें वन वगैरह थे पहले, सड़कों के किनारे अच्छे मतलब बने हुए थे, पार्क भी अच्छे खासे थे, नदियां नेचुरल, इसका यमुना का जो फ्लो देखोगे आप पहले की तुलना में, आज से पचास साल पहले देखें, यमुना अच्छे से बह रही है, बहुत साफ सुथरी भी है, उतने गंदी भी नहीं है, तो ये उसका भूमि उपयोग था। लेकिन आज क्या हुआ, आज ऐसा क्यों हुआ कि वहां का भूमि उपयोग बदल गया? कारण क्या है, जनसंख्या वृद्धि। अब दिल्ली पर इतना दबाव है, जनसंख्या बहुत ज्यादा बढ़ रही है, तो क्या चाहिए होगा, आधारभूत ढांचा हमें चाहिए। अब आधारभूत ढांचे में क्या क्या चाहिए हमें, क्या चाहिए हमें, सड़कें भी चाहिए वहां पे, हमें मेट्रो भी चाहिए, हमें पार्क भी चाहिए, आपको स्वास्थ्य के लिए अस्पताल भी चाहिए, हॉस्पिटल भी चाहिए, है ना। क्या क्या नहीं चाहिए आपको। इसका मतलब ये आधारभूत ढांचे का विस्तार बढ़ रहा है। और लोगों के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है आवास। आवास एक बड़ी चुनौती है। और दिल्ली में अभी क्या संकट है, अब देखो दिल्ली में अभी जो यूपीएससी एस्पिरेंट की भी डेथ, डेथ हुई है, तो वहां पे एक चैलेंज क्या आ रहा है, ये सब भूमि उपयोग की वजह से तो आ रहा है। मतलब संस्थाएं की तो मानते हैं कि संस्थाओं ने अपनी भूमिका ही नहीं निभाई, जो जो स्टेक होल्डर उसमें थे, कोचिंग हो सकती है, एमसीडी हो सकती है, जितनी भी चीजें, और उससे इससे जुड़ी हुई केस स्टडी आपके एथिक्स के पेपर में आ सकती है, है ना। ठीक है, अभी दुर्घटना घटी है तो अब इससे क्या सबक ले सकते हैं, है ना। तो आप आने वाले वक्त में देखना इसको लेकर बहुत सारी, अभी जैसे सीबीआई जांच हो रही है, कमेटी भी बनेगी, हाई कोर्ट का भी काफी मामला इसमें हो रहा है, तो बहुत सारी चीजें होने वाली, तो यहाँ से बहुत सारे आउटकम निकलेंगे, बहुत सबक निकलेंगे। तो ये हमारे सामने भी ये चीजें आने वाली है, तो इनको ध्यान रखो मतलब चीजों को। तो कहने का क्या मतलब है कि आधारभूत ढांचा, अब है ना क्या किया उन्होंने, जैसे आप चेन्नई का एग्जांपल ले सकते हैं इसमें कि चेन्नई का लैंड यूज क्या था, वहां पे पहले वाटर बॉडीज बहुत ज्यादा थी। चेन्नई की लोकेशन आप देखोगे तट के से ज्यादा दूर नहीं है ना, और वहां पे नेचुरल जो वेटलैंड है, बहुत सारी नदियां हैं, तालाब हैं, झीलें बहुत अच्छे एक समय हुआ करती थी, आज से पचास साल पहले या बीस तीस साल पहले भी मानो अच्छे हुआ करती थी। लेकिन चेन्नई पे भी दबाव बढ़ा क्योंकि हमारे नगरीकरण पर दबाव बढ़ रहा है। हमारे नगर में आप देख लो जनसंख्या धीरे धीरे बढ़ रही है, तो वहां पे भी इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, आवास चाहिए, सब कुछ चाहिए ना। तो जो अब जब इंफ्रास्ट्रक्चर की डिमांड बढ़ती है तो जैसे कोई खाली भूखंड पड़ा होगा तो क्या करेंगे उस पर। अभी तो आजकल तो इन्वायरमेंट के लॉज वगैरह अच्छे हो गए, लेकिन फिर भी आप देखते हो समस्या देखने को मिल रही है। तो जैसे कोई बड़ा सा जंगल था या कोई वेटलैंड एरिया था, वहां पे अब गोल्फ कोर्स बना दिया <laughs> ठीक है, या क्या होगा वहां पे कंक्रीट का जंगल, इसके शब्दावली इस्तेमाल करना ही है, कंक्रीट के जंगल यानी इंफ्रास्ट्रक्चर भर दिया, कोई वहां पे बड़ी आ, कोई कॉलोनी काट दी है ना, ऐसे करके पेड़ों को नष्ट कर दिया, सड़कों का जाल बिछा दिया गया, सड़क के किनारे पेड़ थे उनको भी काट दिया गया। तो भूमि उपयोग, इसका मतलब जो वहां की नेचुरल वेटलैंड थी, आपने ये एक चीज नोटिस की होगी, कोई भी एक शहर होता है या कोई क्षेत्र होता है ना, यदि वहां पर नेचुरल वाटर बॉडीज होती है उसका बड़ा इंपैक्ट होता है। कैसे, आप एक वेटलैंड का एग्जाम्पल ले लो, कहीं भी वेटलैंड होती है इसका मतलब वो क्या होती है, बहुत बड़ी होती है, तो वाटर वॉल्यूम में काफी बड़ा होता है मान लो, और उसके अंदर वो क्षमता होती है, जैसे अधिक वर्षा हो गई मान लो, ज्यादा पानी आ गया तो वो वेटलैंड अपने में समा लेती है, उसके अंदर वो कैपेसिटी होती है क्योंकि वो नीचे तक जुड़ी रहती है, है ना, ग्राउंड वाटर तक कई बार कनेक्टेड रहती है। कोई भी वाटर बॉडीज होगी तो उसमें जो एक्स्ट्रा जल आएगा, इनमें जितने भी नेचुरल जो तालाब है, या आप एक एग्जाम्पल लो नदी का, एक कोई नदी के कैचमेंट एरिया को हम इंक्रीजमेंट नहीं करते हैं, उसको नहीं सिकुड़ते हैं, तो जैसे वर्षा होगी तो क्या होगा, पानी सारा चला जाएगा वहां से, अपने आप फ्लो में बह जाएगा ढाल के अकॉर्डिंग। लेकिन हमने क्या किया, ढाल में तो हमने मकान खड़े कर दिए, या जो नाला था, जैसे मुंबई में बाढ़ बाढ़ क्यों आती है, मुंबई का ये लैंड यूज पैटर्न कैसे चेंज हुआ कि वहां पे भी जैसे मीठी नदी है या और कोई नदी होगी, हैदराबाद में मुसी नदी होगी, कई सारी नदियां झीलों का एग्जाम्पल देने हैं। ये नेचुरल फिनोमेना फिनोमेना था कि जैसे वर्षा होती थी बाढ़ बाढ़ नहीं आती थी, पानी बह के सागर में चला जाता था। लेकिन हमने क्या किया, हमने वहां का भूमि उपयोग को बदल दिया। अब आप ये यही तो है ना, जल निकायों से भूमि उद्धार, हमने क्या किया, उस जल निकाय की भूमि पर क्या कर दिया, इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया। तो इसके अब इन्वायरमेंट इफेक्ट क्या होने वाले हैं। तो आपने क्या डिमांड दी, पहले एग्जाम्पल दी कि थोड़ा सा दिया बताया इसमें कि शहरी भूमि उपयोग क्या होता है थोड़ा सा, और कैसे, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिया दिल्ली है चेन्नई का एग्जाम्पल दिया, तो थोड़ा सा इस्तेमाल कर सकते हो। और इसमें समस्या क्या है, समस्या तो यही है ना, क्यों ऐसा हो रहा है, नगरीकरण, औद्योगिकरण, इंफ्रास्ट्रक्चर की डिमांड, आवास, है ना, सब ये बता सकते हो। जनसंख्या भी एक बड़ा रीजन है इसमें, है ना। आज दिल्ली में जो भी घटनाएं घट रही है, दिल्ली क्या हमारे बड़े बड़े शहरों में जो भी रीजन है, जनसंख्या एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि जनसंख्या जैसे जैसे बढ़ेगी, है ना, इसका मतलब जनसंख्या का नियोजन भी जरूरी है, और प्लानिंग सबसे इंपॉर्टेंट है। आजकल स्मार्ट सिटी काफी चल रहा है ना, तो ये प्लानिंग भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो आइडियाज आ रहे हैं ये आपके समाधान वाले पॉइंट पे आ जाएंगे। जो आप बात कर रहे हो ना कि स्मार्ट सिटी होना चाहिए, स्मार्ट प्लानिंग होनी चाहिए, स्पॉन्ज सिटी का एग्जाम्पल होना चाहिए, ऐसे करके कुछ आ जाएंगे पॉइंट, है ना। ठीक है, तो ये हो गया पहला कौन सा हो गया, भूमि उपयोग। सेकंड डिमांड क्या है, जल निकाय से भूमि का उदार कैसे किया जा रहा है। तो ये दोनों एक साथ जुड़े हुए हैं।
जल निकाय से भूमि उद्धार कैसे किया जा रहा है, इसके अलग अलग एग्जाम्पल आप दे सकते हो। चेन्नई का हर हर जगह का एग्जाम्पल है, श्रीनगर का बहुत सारे एग्जाम्पल है। ये का, ये का बतानी बतानी है आपको कौन सी, जल निकाय से भूमि उद्धार का। फिर एक तीसरी डिमांड इसके क्या, पर्यावरणीय प्रभाव। अब इसके पर्यावरण के क्या इंपैक्ट हो रहे हैं ये आपको बताना है, पर्यावरण प्रभाव बताना है, ये मेन डिमांड है। और इसमें एक समाधान पूछा नहीं है, लेकिन समाधान भी हमें बताना है कि इसका क्या अल्टरनेटिव है। देखो ये डेढ़ सौ वर्ड वाले क्वेश्चन है, इसमें पॉइंट फॉर्म इस्तेमाल करना, बड़ा नहीं लिखना है, शॉर्ट फॉर्म लिखनी है, तभी ये क्वेश्चन कवर हो पाएंगे। तो क्या क्या पर्यावरण प्रभाव हो सकते हैं बताओ। एक तो हमने पर्यावरण प्रभाव देखा, सबसे इंपॉर्टेंट है, सबसे पहला तो यही होगा कि जैव विविधता का ह्रास होगा भाई। आपने ये देखा, इसमें अलग अलग एग्जाम्पल आने चाहिए। अच्छा एक चीज और है, इस क्वेश्चन में कहीं ऐसा नहीं लिखा कि भारत के एग्जाम्पल से बताओ। कई बच्चे क्या करते हैं, या मैं भी ऐसा करता हूँ, कई बार भूल जाता हूँ कि ये क्वेश्चन भारत के दृष्टिकोण से नहीं, ये तो ओपन एंडेड क्वेश्चन है। इसमें हमारे पास एग्जाम्पल वैश्विक भी आने चाहिए। जैसे एग्जाम्पल जैव विविधता का आपने देखा दुबई में क्या हुआ, दुबई में जो कौन कौन सी वो योजना बनी थी, प्लानिंग बनी थी, तो उन्होंने क्या वाटर बॉडीज में ऐसी प्लानिंग कर दी थी, है ना। तो लोगों ने काफी आवाज भी उठाई थी वहां पे, लेकिन अभी इंफ्रास्ट्रक्चर वहां पे काफी क्रिएट किया गया, तो उसका नुकसान होता ना, जो तालाब में या वेटलैंड में कोई जीव जंतु होते हैं वो तो नष्ट हो जाएंगे ना। तो इसके आप दुबई का एग्जाम्पल दे दो, भारत का एग्जाम्पल दे दो, भारत का कोई भी एग्जाम्पल आपको याद आ रहा है वो दे दो कि सबसे पहले जैव विविधता को ह्रास होगा, जैव विविधता से ह्रास होगा तो पारितंत्र की कड़ियां आप जोड़ सकते हो, सबका इंपॉर्टेंट एक रोल होता है, एक पारितंत्र का रोल होता है। दूसरा, वहां का जो जैव चक्र, जल चक्र है, जल चक्र इसका बहुत ज्यादा दुष्प्रभाव पड़ेगा। कैसे पड़ेगा? वाटर बॉडीज आपने देखा होगा ना, कैसे एक शहर में यदि वाटर बॉडीज होती है, हाँ, तो उस शहर को वो ठंडा रखने में भी योगदान देती है, है ना। एक नगर की जलवायु बनती है उसकी वजह से, थोड़ी सी नगर की जल, जलवायु नम जलवायु रहेगी थोड़ी सी, है ना। हाँ, गर्मी में भी तो उनको राहत मिलेगी क्योंकि वेटलैंड, पेड़ पौधे, जीव जंतु सब एक पारितंत्र बनता है, है ना। और जैसे ही वो कंक्रीट से हम फील करते हैं उसको, वो कंक्रीट क्या करेगा, अब हीट आइलैंड बनाएगा, है ना। कंक्रीट का जंगल हीट आइलैंड ही बनाएगा। नगर में आज की जो जलवायु है, दिल्ली का एग्जाम्पल दे दो, कितना पॉल्यूशन है, ये सब रीजन कैसे है, क्योंकि हमने इनको जो जल निकाय है उनका विनाश कर दिया हमने, ठीक है। जल चक्र वहां पे हो जाएगा, पर्यावरण इफेक्ट। और क्या आएगा, शहरी बाढ़। अब जोड़ दो, ये पर्यावरण का है ना, शहरी पर्यावरण का ही पार्ट है। शहरी बाढ़ कैसे आएगी, बाढ़ क्यों आती है भाई, चेन्नई का एग्जाम्पल दो, या शहरी बाढ़ नहीं तो सूखा, जल संकट क्यों आएगा, वही किया कि हमने प्राकृतिक वेटलैंड को नष्ट कर दिया, है ना। तो इसके क्या इंपैक्ट हो रहे हैं, सारे इंपैक्ट इस पे बताओ, है ना। नगरीय जलवायु का, जल चक्र का, जैव विविधता का, जल पीने योग्य जल का, लोगों के स्वास्थ्य का, सारी चीजें इसमें बताओ प्रभाव में। और समाधान में क्या बताओगे, अल्टरनेटिव इसके समाधान हमें निकालने चाहिए, है ना। तो समाधान में एक समाधान सबसे इंपॉर्टेंट है जनसंख्या नियोजन, क्योंकि सबसे बड़ा कारण है। दूसरा नगरीय प्लानिंग, स्मार्ट योजना, है ना। इसके अलावा क्या हो सकता है, वाटर बॉडीज का संरक्षण, तो वेटलैंड का संरक्षण कौन सा 2010 का एक बना हुआ है वो बना होना चाहिए। इन्वायरमेंट के लिए और क्या एक्ट बने हुए हैं, जो संस्थाएं हैं इन्वायरमेंट की जो सुरक्षा कर रही है उनका थोड़ा सा नाम ले सकते हो। कोई केस स्टडी आपके पास छोटे एग्जाम्पल के रूप में वो बता सकते हो। तो ऐसे करके इस क्वेश्चन को आपको हैंडल करना चाहिए था। और आप ये देख रहे हो, इस ऐसे क्वेश्चन को कभी किताबों में नहीं पढ़ना होता है। आप ये सोचते कि यार मैंने कहाँ से लिखा, क्या करूं, इतना तो आप काबिल हो, यूपीएससी एस्पिरेंट इतना तो जानते हैं कि दो चार चीजें सामने पड़ी है उसको मैं तोड़ के लिख दूं।
इवन आप लोगों ने इतना भी किया होगा कि थोड़ा सा भूमि उपयोग को बताया, और भूमि उपयोग तो एनसीईआरटी में आएगा अभी आगे, टेंथ के एनसीईआरटी आएंगे तो उसमें भूमि उपयोग का एक चैप्टर आएगा आगे जाके। तो ये छोटी छोटी चीजें जुड़ के एंड ऑफ द डे आप ये बोलोगे सर ज्योग्राफी का सारा सिलेबस हमारा हुआ और हमने अच्छे से पढ़ लिया इसको। और जल निकाय आप समझते हो, अब इसमें ये वर्ड समझ में नहीं आएगा, भूमि उदार, उदार पुन निकालना, वहां से निकालना, इसीलिए इंग्लिश वर्ड दे सकते हो रिक्लेमेशन, कई बार समझ में नहीं आता लेकिन कॉन्सेप्ट समझ आती है। पर्यावरणीय प्रभाव हम जानते हैं कितने इन्वायरमेंट इंपैक्ट हो सकते हैं। अब इसमें इन्वायरमेंट इंपैक्ट में केवल प्राकृतिक नहीं, ये भी बताओ, सोशल इन्वायरमेंट भी बताओ, नगरीय इन्वायरमेंट भी बताओ, है ना, अलग अलग रीजन भी बताओ उसके। सॉल्यूशन कई सारे हो सकते हैं। सॉल्यूशन ये हो सकते हैं कि जैसे भूमि की आवश्यकता क्यों हो रही है हमें, भाई नगरीकरण के लिए चाहिए, मकान चाहिए, तो हमें मकान कैसे बनाने चाहिए, अब वर्टिकल बनाने चाहिए ना, ऐसे मत बनाओ, क्षैतिज आवास मत बनाओ, क्षैतिज आवास ज्यादा जगह चाहिए उसको, वर्टिकल में एक साथ हजारों फ्लैट आ गए ना, तो ये हो गया। अब वर्टिकल आप फ्लैट बना ही रहे हो तो कई जगह आजकल देखना आपने उनके सारे सारे पेड़ पौधे भी लगा दो, उनके बिल्डिंग के आजकल पेड़ बन रहे हैं, कौन सी टेक्नोलॉजी वो चल रही है वो लिख दो इसमें, है ना, कि थोड़ा सा हम वनों का विस्तार भी कर रहे हैं, साथ साथ वर्टिकल वनों का विस्तार कर रहे हैं। आजकल आपने दिल्ली में देखा होगा जो मेट्रो के पिलर है वहां पे ऐसे पिलर पर वर्टिकल पेड़ पौधे ऐसे लगाए गए हैं, आपने देखा होगा छोटे छोटे, वो इंपॉर्टेंट होता है, उनका भी रोल होता है। तो ये एग्जाम्पल दो, है ना, और क्या एग्जाम्पल दो, ऐसे करके आपको इनके इंपैक्ट बताना चाहिए। सॉल्यूशन पार्ट भी थोड़ा सा बताना चाहिए था, उदाहरण हमने काफी शामिल भी किए हैं। बताओ ये समझ में आया नहीं आया कि ऐसे लिखना चाहिए, कितना आसान हो जाता है, आप तोड़ के लिखोगे। हाँ स्पंज सिटी भी दे सकते हैं, अमेजन जंगल को काटना, ये सब तो हाँ वही है, लेकिन चूंकि थोड़ा सा ये वह क्वेश्चन है ना शहरी वाला ज्यादा है, राघवेंद्र जो आप लिख रहे हो ना अमेजन जंगल वगैरह है ना, वो तो वही है, लेकिन हमें इस क्वेश्चन को सीमित रखना है, नगरीय भूमि पर ज्यादा फोकस करना है, है ना, जंगल और गांव की भूमि पर फोकस नहीं करना है। हाँ आपने लिखा मोना की जो ठीक है, जैसे प्रिया शर्मा आपने लिखा है कि ऐसी टेक्नोलॉजी, यही तो होता है। आप जैसे अभी क्वेश्चन की बात चल रही थी उस क्वेश्चन पे आप बात कर सकते हो, आपके पास अच्छा आइडिया एग्जाम्पल डाटा तो यहाँ शेयर कर सकते हो। हाँ चलो ये आ गया ना, आराम से समझ में आ गया हो गया। देखो कैसे क्वेश्चन को तोड़ दिया, इस क्वेश्चन में छह नंबर मिलेंगे, जो भी हमने डिस्कशन किया दस में से छह नंबर जो हाईएस्ट मिलते हैं, मोस्ट ऑफ, ज्यादा नहीं मिलते हैं यूपीएससी में, छह छह साढ़े छह नंबर बताते हैं कि ऐसा, तभी जैसे मार्क्स का पैटर्न देखते हैं तो छह नंबर तक मिल जाए तो बहुत अच्छे मैक्सिमम मार्क्स माने जाते हैं ये। अब मिलते कितने होंगे किसी को नहीं पता, दस में से आठ भी मिलते होंगे, सात भी मिलते होंगे, लेकिन एवरेज हम क्वेश्चन निकालें तो वो ऐसा लगता है कि इसमें पाँच छह पाँच छह का रहता है, बेकार लिखते हैं तो दो तीन दो तीन मिलते हैं, इसी का कमाल है, एक एक दो मार्क्स का कमाल है, बस ये बढ़ाते जाओ। हाँ केरला लैंडस्लाइड का थोड़ा सा ये है कि वही बात है, क्वेश्चन किसका है, शहरी <laughs> इसका है, तो केरला के लिए बचा के रखो, वो भी एग्जाम्पल आपके काम आएगा। थोड़ा सा फोकस भी तो होना चाहिए ना कि आपको किस चीजों पर ज्यादा फोकस करना है। हाँ इसमें ऐसे क्वेश्चन में जो कंक्लूजन होता है ना, थोड़ा चेतावनी बढ़ा सकता है, और एसडीजी को इस्तेमाल करो कि हमारे मोस्ट ऑफ एसडीजी लक्ष्य कौन से शहरों वाला, कौन सस्टेनेबल शहर कौन सा है, ग्यारह ऐसे करके यार एसडीजी लक्ष्य की आप एक काम करा करो, लिस्ट रखा करो, जैसे मैं अपने टेबल पे रखता हूँ, याद नहीं होते लेकिन बार बार जैसे आंसर राइटिंग करते हैं तो वो थिंकिंग रहती है कि हाँ एसडीजी लक्ष्य को हम इस्तेमाल करेंगे।
जैसे एसडीजी लक्ष्य ये है ना, आते हैं ना, इनको फोटोकॉपी निकाल लो ना, एसडीजी लक्ष्य की ऐसे फोटोकॉपी साथ में रख लो। तो मैं अपने टेबल पे रखता हूँ, अभी टेबल पे क्यों रुक रहा हूँ, भूल जाते हैं कि यार इनको कहाँ इस्तेमाल करना है, तो ये सत्रह के सत्रह टेबल पड़े हैं। अब आप बोलोगे सर हमें पीडीएफ भेजो ना, गूगल करो, आराम से पीडीएफ डाउनलोड करो, मोबाइल में रखो, है ना, मोबाइल का कुछ दिन स्क्रीनशॉट बना लो, <laughs> ठीक है, उसको सामने रखो या इसका प्रिंट आउट लेके दीवार पे चिपका लो। तो जैसे इसमें ग्यारह नंबर का जो एसडीजी लक्ष्य है, शहरों और मानव बस्तियों को समावेशित, सुरक्षित और मतलब ऐसे करने से है, एक तो ये हो गया, ग्यारह नंबर का इस्तेमाल कर सकते हो। एक सस्टेन डेवलपमेंट वाला भी है, ठीक है, हाँ, तो ये इस्तेमाल कर सकते हो, ऐसा करना चाहिए। तो जो इसका ऐसे क्वेश्चन में क्या होता है, कंक्लूजन में, निष्कर्ष में क्या लिखोगे कि जैसे अच्छा ये जो एसडीजी ग्यारह है वो तो समाधान में चला गया कि एसडीजी ग्यारह में से बात की गई दो हज़ार तीस तक हम ये लक्ष्य हासिल करने वाले हैं, कि उसमें भी जो एक सस्टेनेबल शहर है उसकी बात की गई है, है ना, जीवों के संरक्षण की ऐसी बात की गई है, शहर के साथ ही है ना, ऐसे करके आपने लिखा, वो समाधान में चला गया। निष्कर्ष में हम क्या लिखेंगे, निष्कर्ष में लिख सकते हैं कि हम ये जानते हैं कि जो हमारे शहर है ना वो अर्थव्यवस्था की रीढ़ की हड्डी होते हैं, और यदि शहरों का ये इंफ्रास्ट्रक्चर इतना बुरा हाल है ना, तो जो हम जो टारगेट रख रहे हैं आने वाले वक्त में पांच ट्रिलियन दस ट्रिलियन का टारगेट रख रहे हैं, वो कैसे अचीव होगा, एक तो ऐसा कर सकते हैं। और साथ में मानव संसाधन बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हमने अभी खोए हैं, जिन बच्चों को हमने खोया है, वो क्यों, वो जिम्मेदार इन सब चीजों को मिला के जिम्मेदार है। तो कहीं ना कहीं मानव संसाधन का जो शहरों में नुकसान हो रहा है, या जीवों का आप कह सकते हो, जीवों को साथ रखना है कि वेटलैंड इनकी वजह से ये होता है, तो इसको चेतावनी बारे में लिख सकते हो। यदि हमने समय रहते ऐसा नहीं किया तो आने वाले वक्त में हमारे शहरों की क्या हालत होगी कोई सोच नहीं सकता, लोग फिर से गाँव की ओर लौटेंगे, है ना। जैसे कोविड ने बताया था, कोविड की समस्या भी इस लैंड यूज से जुड़ी हुई थी, आपने देखा होगा जो कोविड जहां से शुरू हुआ था, तो यही हमने वेटलैंड के साथ छेड़छाड़ किया, हमारा जो खाने का पैटर्न हमने अजीब सा बना लिया था, जहां से भी ऐसी घटना आई थी, है ना, तो वो भी इन सब चीजों के साथ जुड़ा हुआ मामला है, ऐसा करके। तो अभी तो खुल गया ना क्वेश्चन, आराम से समझ गए ना इस बात को, अच्छे से डिस्कशन हो गया ये तो, और आपको ये भी समझ आ गया मुझे क्या लिखना है। अच्छा आप है ना, कई बच्चे बोलते हैं सर हमारी कॉपी चेक करो, आपसे बड़ी आपकी कॉपी चेक कौन कर सकता है? जैसे आप मुझे भेजोगे तो हो सकता है मैं आपकी बड़ाई कर दूं, आलोचना करूं ही नहीं, आपका डेवलपमेंट होगा ही नहीं। जो एस्पिरेंट अभी इस वीडियो को देख रहा है, उसने एक क्वेश्चन लिखा, उसको पता लग गया कि मेरे आंसर में कमी क्या है, ऑन the spot लग गया। आप ये एक चीज इनोवेशन कर सकते हो, एक लाल पेन अपने साथ में रखो, अभी सभी बच्चे ऐसा कर सकते हैं, रेड पेन अपने साथ रख सकते हैं। तो जैसे हम डिस्कशन कर रहे हैं ना, तो तुरंत ये करो कि यार मेरी ये कमी रहेगी, इंट्रो में मुझे ये डालना चाहिए था, तुरंत लिखना चाहिए, इंट्रो में आईपीसी रिपोर्ट डालनी चाहिए थी मुझे, या यूएनसीसीडी डाल, डाल, डालना चाहिए था। अब बॉडी पार्ट में आगे मैंने बॉडी पार्ट में दो ही चीजें एड्रेस की, सर ने तीन एड्रेस किए, अच्छा तीन एड्रेस होनी चाहिए थी, तुरंत लाल पेन से लिखा कि ये मेरी कमी थी, तुरंत लिखा। अच्छा मुझे भी एग्जाम्पल देना चाहिए था, है ना, निष्कर्ष, निष्कर्ष में अच्छा सॉल्यूशन में एसडीजी अलग से भूल गया मैं या भूल गई, है ना, ये होता है कॉपी चेक करना। अब कोई कॉपी चेक आपकी दस दिन के बाद में आएगी, आपको पता ही नहीं आपने क्या किया, कोई इनोवेशन नहीं होने वाला है। सबसे बड़ा इनोवेशन आपके अलावा कोई नहीं कर सकता, और मैं दावे के साथ कह सकता हूं ये जो दो हज़ार पच्चीस का बैच चाहिए आने वाले वक्त में रिजल्ट चेंज करेगा ना। तो अभी मुझे आइडिया लग गया ना कि मुझे क्या करना है। मैंने इसको देखो कैसे शुरू किया, मेरे पास वो रिपोर्ट उस समय याद ही नहीं आ रही थी, है ना। तो इसको मॉडल आंसर को कैसे किया, मैं मॉडल आंसर को भी थोड़ा डिस्कशन करूंगा आज।
साथ साथ में, ताकि आपकी दो चीजें साथ चले। एक तो हमने क्वेश्चन को कैसे तोड़ा, देखो उस समय मेरे पास क्वेश्चन को जब मैं कर रहा था क्या आइडिया थे, अभी मैंने मॉडल आंसर लिखा उस समय मेरे मन में क्या विचार थे, यानी जैसे जैसे अपन पढ़ते चले जाते हैं ना, अपने पास ये कलेक्शन होता जाता है, डाटा एग्जाम्पल इनका कलेक्शन होता चला जाता है, तो अपने पास आंसर में भी डायमेंशन या विविधता आने लग जाएगी। तो जैसे इस क्वेश्चन को मैंने शुरू किया कि हाल ही में हमने क्या देखा, चेन्नई शहरी बाढ़ के एग्जाम्पल में हमने देखा कि वहां पे दोनों चीजें एक साथ आई थी, बाढ़ भी वहां पे आई थी और जल संकट भी आया था, और इसका दोनों का बड़ा रीजन क्या था, वहां का लैंड यूज पैटर्न में बदलाव। उन्होंने क्या किया, अपनी जो वेटलैंड है, जो जल निकाय है, है ना, उनको उन्होंने नष्ट कर दिए। किसके लिए? आधारभूत ढांचे के लिए। तो आधारभूत ढांचे तो अलग था मामला, वो भी साथ करना चाहिए था। यहाँ से कॉन्सेप्ट निकल के आती है कि जब भी आप डेवलपमेंट करते हो ना, तो इन चीजों को साथ रखो। डेवलपमेंट से पहले तो आप क्या करो, इन्वायरमेंट असेसमेंट करो, उसका पर्यावरणीय प्रभाव आंकलन, जो एक कानून एक बना हुआ है शायद, है ना, इसका करो। मतलब जब भी आप जैसे कोई इंफ्रास्ट्रक्चर सड़क बना रहे हो, कोई शहर में पुल बना रहे हो, तो सबसे पहले उसका इन्वायरमेंट असेसमेंट करो। सोशल, जो सोशल इंपैक्ट असेसमेंट है वो भी होना चाहिए। सोशल वाला क्या है कि आपके उस, इसी इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से जो वहां का जो लोग है, वहां की आबादी है या व, जो वंचित वर्ग है, उसको तो कहीं नुकसान नहीं होने वाला है ना, सोसाइटी पर उसका क्या इंपैक्ट होगा वो भी करो, साथ में इन्वायरमेंट भी करो कि इन्वायरमेंट की वजह से इसकी वजह से आपका इन्वायरमेंट कैसे हो सकता है। तो ये अच्छे कीवर्ड है, पर्यावरणीय प्रभाव आंकलन, सोशल प्रभाव आंकलन, ये अच्छे कीवर्ड इनको अंडरलाइन कर दो, नंबर मिलेंगे। कीवर्ड को पकड़ते हैं जो UPSC कॉपी चेक करते हैं प्रोफेसर, अच्छे कीवर्ड को पकड़ते हैं और उसी पे नंबर मिलते हैं। और ऐसे कभी मुझे ऐसा लगता है, गेस जो मैं करता हूँ, जो मेरा अनुभव कहता है, उनके पास कोई ना कोई तो ऐसा मॉडल आंसर होता होगा, कीवर्ड के मॉडल आंसर की किस बच्चे ने किसके डायमेंशन पे लिखा है, क्या क्या उसके कीवर्ड उन्होंने इस्तेमाल किए। मुझे ऐसा लगता है, पर्सनली फील करता हूँ कि कुछ तो एक मानक होगा उनके पास कि कॉपी चेक कैसे करनी होती है ना। तो ये मानक मेरे हिसाब से अच्छे कीवर्ड ही होते हैं और अच्छे विचार होते हैं आपके, है ना। थोड़ा सा ऐसे आंकलन करो, मुझे कंफर्म पता नहीं क्या होता है, मैं, मैं वो <laughs> जो आपके बड़े सर हैं उनकी तरह विद्वान नहीं हूँ कि हर चीज के बारे में पता होता है, वो पता नहीं होता। हमें प्रैक्टिकली पता लगता है कि हाँ ऐसा कुछ तो हुआ होगा, ऐसा होता होगा ना। ठीक है, तो हाल ही में चेन्नई, वैसे आप ये सोचो कि बड़े सर है, मुझे नहीं पता, ये केवल एक <laughs> हमने करेक्टर क्रिएट किया, ठीक है। आप इसको मत सोचना किसी कोचिंग के साथ मैं जोड़ रहा हूँ, ना ना, अपन तो ठीक है अपने हिसाब से। तो इंट्रोडक्शन में ये भी बढ़िया था, इसको भी मैं देखूं तो कोई दिक्कत नहीं, क्वेश्चन की डिमांड के हिसाब से इंट्रो था। बाद में आगे चलते हैं। तो भाई ये क्यों हो रहा है ऐसा, नगरों को अतिरिक्त भूमि की आवश्यकता क्यों हो रही है? तो सबसे इंपॉर्टेंट तो है जनसंख्या। देखो कि ये ना आप है ना उसमें लिख ही नहीं सकते थे, आप लाइनों में लिखना बेवकूफी थी इसमें, क्योंकि इसकी डिमांड नहीं थी, लेकिन फिर भी हमें बताना है कि क्यों ऐसा हो रहा है, जनसंख्या वृद्धि हो रही है, इसके कारण क्या हो रहा है, नगरीकरण औद्योगिकरण की डिमांड बढ़ रही है, साथ में क्या हो रहा है, आधारभूत ढांचे पर दबाव बढ़ रहा है, क्योंकि हमें क्या चाहिए, सड़कें भी चाहिए, हॉस्पिटल भी चाहिए, सारी चीजें चाहिए। साथ में क्या हो रहा है, आ, कमजोर शहरी प्लानिंग, ये इंपॉर्टेंट है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है कि प्लानिंग उन्होंने सही नहीं की, शहर ऐसे बसा दी अपने आप चल रहे हैं जैसे, है ना, बोलते हैं ना कि <laughs> भगवान के भरोसे चल रहा है सब कुछ, है ना। वो देखने में लगता भी है कि कहीं कोई बस गया जाके, है ना, कोई प्लानिंग नहीं थी, है ना। और आधुनिक आधारभूत ढांचे के निर्माण की जो चुनौतियां हैं, ऐसे करके आप इसको, इसको इसके फ्लो चार्ट के साथ ही बताओ, क्योंकि इसको ज्यादा एक्सटेंड करना भी नहीं है। बाद में अब देखो, यहाँ मैं चाह रहा था कि मैं तुरंत अपने उस पर आऊं जो क्वेश्चन की डिमांड थी, लेकिन अब मेरे पास यहाँ स्पेस था तीन लाइन का, तो मुझे ऐसा लगा मैं यहाँ पे हेडिंग दूंगा, मेरा फ्लो चार्ट या कुछ बन ही नहीं पाएगा। तो मैंने क्या लिखा, उस चीज को समझा दिया कि जल निकाय से भूमि पुनर्प्राप्ति का तात्पर्य क्या है, प्राकृतिक वेटलैंड व तालाबों को कंक्रीट के जंगलों में बदल देने से। तो मेरी वो चीज भी आ गई कि मैंने यहाँ थोड़ा समझा दिया, और मेरे पास स्पेस यहाँ ऐसा ही था कि मैं ना यहाँ फ्लो चार्ट बना पाऊँ ना हेडिंग दे पाऊँ, तो मैंने इस चीज को, इस स्पेस को यूज लिया। ये आपको पता होना चाहिए कि मुझे कौन सी जगह क्या लिखना है, सब स्मार्ट तरीके से पता होना चाहिए, ठीक है। बाद में अब है शहरी जल निकाय से भूमि की प्राप्ति से पर्यावरण के प्रभाव क्या हो सकते हैं। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट कीवर्ड क्या है, और आज के लिए मैंने नई इनोवेशन सीखे, टॉपर्स की कॉपी देखी कि वो टॉपर्स भी क्या करते हैं, थोड़ा सा इसको हाईलाइट करते हैं ताकि एग्जामिनर को कीवर्ड दिखे अपने। और ब्लैक पेन से आजकल मैं ऐसा कर रहा हूँ, मैं ऐसा ही करके आऊंगा एग्जाम, रियल एग्जाम में। और मेरा स्कोर मुझे जहां तो मुझे लग रहा है मैं समय पर सब कुछ सही कर पाया, तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ जीएस का score one of the best होगा इस बार। वन ऑफ द बेस्ट का मतलब है जैसे इंग्लिश मीडियम के 430 आ रहे हैं तो अपने भी 430 आएंगे, जिस हिसाब से हम प्लानिंग स्ट्रेटेजी और उसको डिलीवर कर रहे हैं, नो डाउट। मुझे एक ही चीज का डर रहता है बस, ज्योग्राफी ऑप्शनल, उसका कोई भरोसा नहीं है। इसलिए तो मैं बच्चों को मना करता हूँ कि ज्योग्राफी ऑप्शनल यदि न्यू एस्पिरेंट हो, कर सकते हो तैयार तो मत लो। अब वही बात है, मैं कई चीजें बताने से इसलिए बचता हूँ कि बच्चे फिर मेरे पे आप आके लांछन लगाते हैं कि सर आपने कल के तो ये बोला था कि ज्योग्राफी ऑप्शन नहीं लेना चाहिए, आज खुद ले रखा आपने। अरे भाई खुद उस सामने वाले की मजबूरी समझो, वो कितना एफर्ट आप लोगों के लिए लगा रहा है, उसके पास टाइम ही नहीं था सब्जेक्ट तैयार करने का। मुझे आज भी पता है हिंदी साहित्य इससे बेटर रहता मेरे लिए, ज्योग्राफी से तो बेटर रहता, लेकिन आप लोगों ने किसी ने ज्योग्राफी ले रखा है या कोई भी सब्जेक्ट ले रखा है, हिस्ट्री, वो आप ही डिसाइड करो यार, है ना। मैं, मैं अपनी ओपिनियन देता हूँ, उसका मतलब ये नहीं मैं थोप रहा हूँ, है ना, इस बात को भी ध्यान रखना है। तो कई बच्चे अपने इस ग्रुप में भी हैं जिनका ज्योग्राफी ऑप्शनल है, ज्योग्राफी ऑप्शनल में नंबर आए हैं, मैं आपको कुछ बता देता हूँ। आज से 2 साल पहले ना 295 नंबर भी आए हैं ज्योग्राफी हिंदी मीडियम में। एक दोस्त है प्रद्युमन यादव, उनसे मैंने बात भी की थी, लेकिन उसके 4 पहले नहीं आए थे, चार बार चार पहले भी इंटरव्यू दिए थे उसने, लेकिन पहले उसके अच्छे मार्क्स नहीं थे, लेकिन एक बार उसके अच्छे मार्क्स आ गए। एक मेरा एक दोस्त और है द्विवेदी है ना करके, उसके 300 प्लस आज के हिंदी माध्यम में। तो ये सबके साथ नहीं होता है, लेकिन कम होते हैं। हम सिलेक्शन देखते हैं तो फिर कम मिलते हैं, जैसे लास्ट ईयर एक दो मिले थे, उससे भी पहले मतलब कम ही मिलते हैं, ठीक है। तो किसी को क्या सब्जेक्ट रखना है वो यार डिसाइड आप भी करना। मैं इसलिए बार बार बोलता हूँ कि कल मैं परसों में देख रहा था यूट्यूब पे ऐसे नेगेटिव कमेंट कर रखे थे, सर आपने तो बच्चों को धोखा दे दिया, खुद ने ऑप्शन चेंज कर लिया ना यार, ऐसे धोखा क्या दे दिया इसमें। मैं भी तो एक स्टूडेंट हूँ ना, स्टूडेंट के तौर पर मेरे मुझे क्या सही लगता है वो तो मैं ही सोच पाऊंगा, आप थोड़ी बताओगे उस चीज को। <laughs> तो ये चीजें ध्यान रखना, ठीक है। तो पहला पॉइंट क्या था, इसको हाईलाइट करो, देखो जैव विविधता का, इसको मेन पॉइंट बना दिया। अब देखो इसको एक्सप्लेन करने के लिए कुछ कुछ एग्जांपल, जैसे वैश्विक उदाहरण हमने क्या दिया, दुबई दिया यहाँ पे, दुबई का पाम जुमेरा, ये थोड़ा गूगल से उठाया था, है ना। तो इसका वैश्विक एग्जाम्पल आ गया, क्योंकि मैंने ये देखा कि मेरे क्वेश्चन में एग्जाम्पल इंडिया के आ रहे हैं, क्वेश्चन में इंडिया कहीं लिखा नहीं था, तो कुछ वैश्विक भी बनाते हैं, कुछ एग्जाम्पल वैश्विक दे देते हैं, ठीक है, ऐसा करना चाहिए, ठीक है। तो हमने क्या देखा, इंडिया वाले में डल और झेलम का देखा। आपने देखा होगा झेलम नदी में जो सॉरी जो बाढ़ आई थी श्रीनगर में, उसमें एक बड़ा रीजन ये था कि वहां पे काफी नुकसान हुआ है। मूसी नदी हैदराबाद का एग्जाम्पल दे दिया, जीव जंतुओं के प्राकृतिक आवास को नुकसान हो गया, यानी जैव विविधता को नुकसान हो गया, पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि क्वेश्चन भी क्या है, इन्वायरमेंट को थोड़ा प्राथमिकता दो, सबसे पहले इन्वायरमेंट है ना, बाद में हम है, ऐसे करके, ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
सेकंड पॉइंट क्या है, अब ये तो सबसे बड़ा समस्या हो रही है कि ये क्यों हुआ, शहरी बाढ़ की ये सूखा क्यों आया, इसी वजह से तो आया है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है चेन्नई का। और आजकल ये छोटे छोटे मैप इसलिए बना रहा हूँ, केस स्टडी दिखनी चाहिए साफ साफ, है ना, साफ दिखनी चाहिए कि मैंने एग्जाम्पल दिया तो मेरी केस स्टडी भी साथ दिखनी चाहिए। जैसे वायनाड वाला आएगा तो मैं तुरंत बनाऊंगा, केरला दिखाऊंगा, यहाँ पे वायनाड का दिया कि वायनाड में ये आपदा भूस्खलन की घटना क्यों हुई है। और एक चीज और देखना, ये भूस्खलन के ऑलरेडी तीन चार बार पहले UPSC पूछ चुका है क्वेश्चन, इसका मतलब ये थीम रिपीटेड है और ये थीम भी रिपीटेड है जो आज हम पढ़ रहे हैं, बहुत ज्यादा रिपीटेड है, ठीक है। दूसरा क्या दिया, शहरी बाढ़ और तो शहरी वेटलैंड से क्या हो रहा है, शहरी वेटलैंड क्या करती है, अधिक वर्षा को सोखने तथा जल संकट के समय क्या करती है, जल आपूर्ति का कार्य करती है। जैसे एग्जाम्पल के लिए हम देखें, चेन्नई की बात करें, हाल ही में चेन्नई उन शहरों में गिना गया जहां पे पीने के पानी का संकट आ गया था। क्यों? क्योंकि जो शहरी जो वेटलैंड होता है या तालाब होते हैं वो ग्राउंड वाटर को भी रिचार्ज करते हैं ना, देखा होगा आपने ना, जैसे वर्षा का जल आता है वेटलैंड में समा जाता है, ग्राउंड वाटर वगैरह आसपास एक रहता है, वहां पे बाद में भूमि के जल का हम उपयोग कर सकते हैं। लेकिन हमने जब कंक्रीट से ढक दिया, वर्षा का जल कहाँ सोखेगा, वर्षा का सारा का सारा मीठा जल कहाँ चला जाएगा, सागरों में चला जाएगा, गंदे नालों में चला जाएगा, पीने योग्य नहीं होगा। तो ये हुआ है चेन्नई के साथ में, या केपटाउन का आपने एग्जाम्पल दे सकते हो, ये क्यों ऐसा, ये हमारी, हम ही उसके लिए जिम्मेदार थे, ठीक है। तो ऐसा करके आपने बता दिया। इसके बाद में क्या और हो सकता है पॉइंट, ये मेन मेन डिमांड थी ना क्वेश्चन की, मेन डिमांड थी उसका क्या पर्यावरण प्रभाव है, मेन डिमांड को ज्यादा लिखो, उस पर वेटेज ज्यादा दो, उसके डायमेंशन ज्यादा कवर करो, फायदा। एटलीस्ट याद रखना पांच डायमेंशन तो मुझे लिखनी लिखनी है, मन में ये याद रखना कि मुझे पांच अलग अलग चीजें एग्जाम्पल देके बतानी बतानी है, तभी मेरा आंसर एक विविधता बोलते हैं बहुआयामी दृष्टिकोण से देखा जाएगा। और अच्छे अच्छे डायग्राम, अच्छे अच्छे केस स्टडी साथ में चिपकाते जाओ। आप हर दिन देख रहे हो मैं इनोवेशन कर रहा हूँ, हर दिन सुधार होता जा रहा है, हर दिन नए नए आइडियाज आते जा रहे हैं, यही आपके साथ होगा। आंसर राइटिंग पहले क्या करते हैं, पहली स्टेप चढ़ते हैं, आज हम आप दसवीं स्टेप पे हो, एक दिन सौवीं स्टेप पे जाओगे, हजारवीं स्टेप पे जाओगे, देखना कितना अच्छा इनोवेशन आएगा आप में, ठीक है। इसके अलावा जल निकाय में हमने क्या देखा, जैसे ये एक यूट्रोफिकेशन या सुपोषण की आपने देखा, एनसीईआरटी पढ़ के हो, उसमें ये आया होगा सुपोषण की घटना। क्या होता है, जो भी मतलब जैसे एग्रीकल्चर वाले प्रोडक्ट भी कई बार होते हैं कि जो पानी में नाइट्रेट यूरिया बढ़ा देते हैं, उसके कारण जो वाटर बॉडीज होती है, शहरों में भी ऐसा होता है, बहुत सारी गंदगी है ना, जो ये होता है विशेषकर सीवरेज लाइन जो होती है ना, यदि आप इसको वाटर बॉडीज के साथ जोड़ते हो तो उसमें वाटर बॉडीज में क्या होगा, बहुत ज्यादा क्या बढ़ जाएगा, न्यूट्रिशन बढ़ जाएगा और यूरिया वगैरह इनकी मात्रा बढ़ जाएगी। तो उससे क्या होगा, बहुत ज्यादा वहां पे क्या हो जाएगा, पेड़ पौधे ऐसा कुछ सेमाल वगैरह आपने देखे होंगे शहरों में ग्रीन सेमाल, ये गंदगी वाले एरिया देखे होंगे ना, वो ऐसे होता है, यूट्रोफिकेशन के कारण होता है। अब वहां से क्या होता है, कई हानिकारक चीजें हो सकती है। एक तो हो सकता है वहां से मीथेन गैस का रिलीज हो सकता है, दलदल गैस से मीथेन गैस निकलता है। मीथेन गैस किसमें नुकसान पहुंचाएगी आपको, ग्रीन हाउस गैस में। तो आपके शहर भी ग्रीन हाउस गैस पहुंचा रहे हैं मीथेन गैस, तो इससे क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग को नुकसान होगा, जलवायु परिवर्तन होगा। दूसरा, वहां के जो जीव होंगे ना उस तालाब में सारे मर जाएंगे, क्योंकि ये आपको पता होगा जो शैवाल होते हैं ज्यादा ऑक्सीजन कंजप्शन करेंगे तो वो एक डेड जोन बन जाएगा। डेड जोन मतलब एक शहरी मरुस्थल बन गया वो एक तरह से, उसका कोई रोल नहीं है बाद में, वो नुकसान ही करने वाला है। तो ऐसे एग्जाम्पल देके बताओ कि कहाँ कहाँ ऐसी घटना घटी है। तो इससे क्या हुआ, बेंगलुरु में कुछ जिले हैं, अब जैसे कभी कभी स्मार्ट भी बन सकते हो, आपको नहीं बताओ, कई बार होता नहीं पता बेंगलुरु में हो, मुझे भी नहीं याद था, लेकिन बेंगलुरु झील, अब इतना कौन चेक करता है यार, ये तो अपनी आंसर राइटिंग की कला सीख गई कि हमें कुछ एग्जाम्पल देने, अपने से भी क्रिएट करने हैं, ये स्मार्ट बनना है भाई। कभी कभी क्या होता है, जैसे हमें ऐसे राइटिंग में कोई स्टोरी लिखनी है, नहीं पता है, नहीं पढ़ी, तो हम एक राजू को करेक्टर बनाएंगे, राजू की एक स्टोरी जोड़ देंगे, है ना। जैसे अभी मैं आपको हिम्मत सिंह वाली कहानी सुना रहा था, कैसे मतलब वहां से शुरू होती है, वो जीवन का दर्शन शुरू होता है, कैसे हम त्याग बलिदान करते हैं। तो यार थोड़ा आंसर राइटिंग में कला होती है, फेंकना भी सीखना होगा। <laughs> ये मतलब ये जेन्युइन प्रैक्टिकल बता रहा हूँ, कुछ चीजें फेंकनी पड़ती है, हमें नहीं पता कौन सी आईपीसीसी की रिपोर्ट आई थी, लेकिन इंट्रोडक्शन में आपने लिख दिया कि हाल ही में जो आईपीसीसी की रिपोर्ट आई उसमें भी ऐसा बताया, हाल ही में यूएनओ की ये रिपोर्ट आई है, कुछ कुछ नजदीक भी जा सकते हैं, कभी कभी फेंकना भी पड़ता है। <laughs> ठीक है, प्रैक्टिकली फेंकना पड़ता है, लेकिन प्रैक्टिकली व्यवहारिक दृष्टिकोण से आसपास फेंको, मतलब इससे भी फायदा मिलता है ना। तो ये एग्जाम्पल दिया, मुझे नहीं पता बेंगलुरु में, हाँ बेंगलुरु की एक झील का ये पता था कि उसमें कुछ केमिकल रिएक्शन वगैरह होके वहां झाग बन रहे थे, वो चर्चा में थी, लेकिन कोई ना कोई झील तो होगी किसी न किसी शहर में जो यूट्रोफिकेशन का शिकार हुई है। <laughs> शहरों में अक्सर मिलता है, मेरे शहर में भी है, लेकिन उसका नाम नहीं है पता नहीं, लेकिन बेंगलुरु को सब जानते हैं। <laughs> तो ऐसे करके शहरी जलवायु संकट, ये तो हमने देखा, हमने क्या किया है, वही तो किया ना, कैसे जल चक्र एक होता है एक शहर का, कैसे वहां की जलवायु को सही कर रखता है वो, है ना। तो अब कंक्रीट के जंगल, उसमें हीट आइलैंड, ये सब सारे आ गए, है ना। तो इसकी वजह से पोल्यूशन वगैरह, शहरी मतलब बहुत ज्यादा शहरों में जो तापमान है वो दो तीन डिग्री ज्यादा बढ़ गया है। आसपास के नगरों से देखोगे ना, गाँव से ज्यादा आपके शहरों में, जैसे एग्जाम्पल के मैं एक अच्छा प्रैक्टिकल एग्जाम्पल बताता हूँ। जैसे मैं अभी जैसे गांव में खेत में रहता हूँ और आप लोग दिल्ली रहते हो, नॉर्मली हम तापमान देखें जो सूर्य से आने वाला वो लगभग सेम होता है कि सूर्य से इतना टेम्परेचर आ रहा है, लेकिन आज आप जो दिल्ली में बैठे हो आपका तापमान मेरे से दो या चार डिग्री ज्यादा होगा। देखना आप लोग कहते हो ना कि रात को बारह एक बजे तक भी है ना, या पूरी रात ही ना दिल्ली की सड़कें या वहां के मकान तपते रहते हैं, जो हीट आप महसूस करते रहते हो, कभी शांत नहीं होता। या राजस्थान के अंदर शाम को पांच छह बजे के बाद में चाहे दिन में कितनी कड़ी धूप हो, यदि लू नहीं चल रही हो, बस एक ही रीजन है, लू नहीं चल रही हो, लू चलती है तो रात को हमारे भी थपेड़े लगते हैं गर्मी के, लेकिन जब लू नहीं चल रही होती है, स्थानीय लोकल विंड है ना लू, अब जैसे कितना दिन में आज कितना तापमान हो, शाम को यहाँ पांच छह बजे के बाद में ठंडा होते होते रात को तो ये होता है दिन में टेम्परेचर पचास डिग्री है या पैंतालीस डिग्री है, रात को टेम्परेचर चला गया लगभग दस के आसपास। कभी कभी तो मरुस्थल में आप सो रहे हो वहां तो, क्योंकि वहां पे क्या होता है वो पार्थिव विकिरण बहुत ज्यादा रिलीज हो जाता है, है ना, तो रात को मरुस्थल में गर्मी में भी आपको मतलब ओढ़ना पड़ सकता है कुछ चादर वादर, है ना। तो ये चीज समझो। तो ये कैसा हुआ, हीट आइलैंड, हीट कैप्चर हो रही है क्योंकि वाटर बॉडीज इन्वायरमेंट हमने उसको नष्ट कर दिया है। ठीक है, आज एक क्वेश्चन में मैंने आपको बहुत सारी चीजें समझा दी है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज्यादा आते हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन, वैसे इनको संभाल लेना आप। ठीक है, जल शहरी जलवायु संकट ये हो गया, उदाहरण देखिए हमने बता दिया दिल्ली कोलकाता इनका देखिए, उष्मा हीट, देखो कीवर्ड है, उष्मा द्वीप है, हीट चैम्बर है, वायु प्रदूषण की गुंबद है, है ना, इसकी वजह से हुआ। अब देखो मेरे पास एक और चीज आनी चाहिए थी यहाँ पे, समाधान वाला पार्ट आना चाहिए था, हालांकि क्वेश्चन में पूछा नहीं था लेकिन आना चाहिए था। लेकिन डेढ़ सौ वर्ड में आपकी क्या क्या लिखे भाई, अब समाधान नहीं लिखा तो ये संभावना हो सकती है कि आधा नंबर थोड़ा कम मिल सकता है, समाधान भी लिखना पड़ेगा। इसका मतलब ये जो हमने पॉइंट लिखे थे, जो भी पॉइंट लिखे थे, इनको और थोड़ा शॉर्ट करना पड़ेगा, है ना, हमारे कम शब्दों में जादू दिखाना पड़ेगा हमें, ताकि हमारे और डाइवर्सिटी भी कवर हो। तो इस क्वेश्चन में एक ही कमी मानूंगा कि समाधान वाला पार्ट भी आना चाहिए था उसमें, कि उसमें वेटलैंड संरक्षण कानून हो गया, एसडीजी लक्ष्य आ गए, स्पॉन्ज सिटी का भी आ गया, या कोई अच्छे आजकल वर्टिकल जो वन लगा रहे हैं, आपने मियावाकी ये सब बताया था अभी, ये समाधान वाला पॉइंट वो भी कैसे कीवर्ड में आना चाहिए था। एक डायग्राम बनाते हैं समाधान का, यहाँ पे कहीं बनता है, इसके लास्ट में इससे पहले बनता वो यहाँ पे समाधान। तो इस, इसमें मॉडल आंसर में एक कमी है, बस समाधान वाला पॉइंट, पॉइंट आप जोड़ लेना। अब जो बच्चे स्मार्ट है तुरंत उन्होंने लिख लिया कि मैं यहाँ पे समाधान भी लिखूंगा या लिखूंगी, बन जाओ स्मार्ट जल्दी से, ठीक है। खैर उसको कैसे लिखना चाहिए था, केवल एक वो बनाओ डायग्राम की समाधान क्या है इनका, एक ये लिखो समाधान, तुरंत लिखा समाधान। समाधान में क्या है, एक तो ये वेटलैंड संरक्षण कानून ये लिख दिया आपने, दूसरा समाधान क्या है, इनके जल संरक्षण, जल भूमि इनके कानून बने हुए हैं, एक्ट जो बने हुए हैं 1986 इन्वायरमेंट एक्ट बने हुए हैं सब, वो लिख सकते हो। इसके अलावा एनजीटी की भूमिका, एनजीटी की काफी भूमिका है। इसके अलावा स्पॉन्ज सिटी का भी लिखते हैं, वो लिखते हैं थोड़ा सा। इसके अलावा और क्या आ सकता है, ये मियावाकी नई टेक्नोलॉजी है, मियावाकी आजकल वर्टिकल फार्मिंग, वर्टिकल वनों का विस्तार हो रहा है, वर्टिकल आप कह सकते हो बिल्डिंग्स बना सकते हो, इसमें एक स्मार्ट सिटी लिख सकते हो। ऐसा करके समाधान एसडीजी लक्ष्य ग्यारह, एसडीजी लक्ष्य ग्यारह, उसमें क्या है, शहरी, सतत शहरी विकास, ऐसा कुछ। तो एक समाधान का आना चाहिए, लेकिन समाधान इतना ही लिखो, कोई पैराग्राफ में नहीं, डायग्राम से बनाओ, सख्त हो गया काम आपका। चलो ये क्वेश्चन एंड हो गया, पूरा अच्छे से समझा दिया। ये क्वेश्चन आपके आने वाले वक्त में कितने क्वेश्चन सोल्व करवाएगा आपको भी पता है, ठीक है। बताओ कुछ दिक्कत आई हो तो इसमें, ठीक है। इसको अच्छे से क्या होगा, ये क्वेश्चन जैसे पहले हमने डिस्कशन किया था उसी रेंज में है एकदम। क्या करना चाहिए, सबसे पहले तो ये देखना चाहिए मरुस्थलीकरण क्या होता है। एक तो होता है डेजर्ट, एक होता है डेजर्टिफिकेशन, मरुस्थल, मरुस्थलीकरण। मरुस्थलीकरण का मतलब होता है मरुस्थल का विस्तार, मरुस्थल का बढ़ना, या मरुस्थल कैसे बन रहे हैं, ये होता है मरुस्थलीकरण, ठीक है। डेजर्टिफिकेशन, तो the process of desertification does not have climatic boundaries. Question कहता है कि जो डेजर्टिफिकेशन होता है ना, जो बढ़ रहा है, उसकी कोई जलवायु सीमाएं नहीं होती है, उसकी कोई जलवायु सीमा नहीं होती। ट्रेडिशनली हम किसी डेजर्ट का अध्ययन करते हैं तो वहां पे जलवायु फैक्टर नजर आता है, अभी देखेंगे थोड़ा सा जलवायु फैक्टर भी देखेंगे। और लेकिन जो मरुस्थलीकरण आजकल जो देखने को मिल रहे हैं उसकी जलवायु सीमाएं नहीं है, यानी जलवायु सीमाओं के साथ साथ मानवीय कारक भी उसमें है। क्वेश्चन की डिमांड ये है। तो जो मरुस्थलीकरण बढ़ रहा है उसकी ना केवल जलवायु सीमाएं हैं, बल्कि आजकल बहुत सारे ऐसे कारक हैं जो जलवायु सीमा से भी बाहर है, उनको आपको बताना है उदाहरणों के साथ में। समझ गए क्वेश्चन की डिमांड क्या है। कई बार हम क्वेश्चन देके चकरा जाते हैं कि यार क्या पूछना चाह रहे हैं, हमने तो मरुस्थल कल ही पढ़ के आए, सारा मरुस्थल हमने देखा, हम अभी क्लाइमेट पढ़ के आए हैं, वहां पे अलग अलग जलवायु पढ़ के आए हैं, आपने देखा होगा सवाना सारा समतुल्य जलवायु पढ़ के आए हैं। मरुस्थल क्यों होता है, हम अभी ज्योग्राफी में पढ़ के आए हैं, भाई बेसिक मरुस्थल कहाँ पे होते हैं? दो तीन रीजन होते हैं बड़े बड़े। एक तो सबसे पहले हमने देखा उपोषण हाई बेल्ट, कर्क और मकर को मान के चलो या तीस डिग्री के आसपास, कर्क और मकर उपोषण हाई बेल्ट कैसे बनता है हमने पढ़ लिया। उपोषण हाई बेल्ट में क्या होता है? बादल नहीं बनते हैं ऊपर से, हमने देखा जो ऊपर से आता है लो प्रेशर वाली वायु धाराएं नीचे बैठती है, हाई प्रेशर तीस डिग्री के आसपास उपोषण बेल्ट, तो उपोषण बेल्ट में ऊपर से जाती है, शुष्क हवाएं होती है, बादल नहीं बनते हैं। दूसरा तापमान वहां पे ज्यादा है, वाष्पीकरण की दर ज्यादा है। तो पहला रीजन क्या हो गया? उपोषण हाई बेल्ट, वाष्पीकरण की दर वर्षा से ज्यादा, शुष्कता वहां पे ज्यादा होगी, वर्षा की मात्रा बहुत कम है, इसका मतलब वहां पे शुष्क दशाएं हैं, तो उन्होंने क्या बनाया? डेजर्ट बनाया। वर्ल्ड के जितने भी डेजर्ट देखोगे कौन कौन से आप देख लो, सहारा, अटाकामा, कालाहारी, सोनोरन, सारे देख लो, सारे के सारे मरुस्थल कहाँ पे हैं? उपोषण बेल्ट में है, कर्क और मकर के आसपास है। दूसरा बड़ा रीजन, जो पवनें आती हैं, पवनें वहां पे पहुंचती है अंतिम स्थान पर। जैसे एग्जाम्पल के लिए अफ्रीका की बात करें, सबसे पहले यहाँ व्यापारिक पवनें आके टकराती है, मान लो ऊपर से भी कभी भी व्यापारिक पवनें आती हैं, जैसे दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें की बात करें तो यहाँ पे अच्छी वर्षा हो जाएगी क्योंकि सबसे पहले आगे टकरा रही है, बाद में पवनें आगे बढ़ेगी थोड़ी कम वर्षा होगी, यानी यहाँ घास के मैदान हो जाएंगे, यहाँ आर्द्र वन होंगे, ठीक है। और जैसे पवन यहाँ पे गई, वर्षा की मात्रा पच्चीस सेंटीमीटर से कम, पच्चीस सेंटीमीटर से कम, तो यहाँ पे हो गया मरुस्थल। साथ में ये क्या था, ये उपोषण बेल्ट में भी था, ये बेल्ट उपोषण बेल्ट भी था कि यहाँ पे हाई प्रेशर बेल्ट में तापमान ज्यादा, आर्द्रता कम, वाष्पीकरण की दर ज्यादा, ठीक है। और दूसरा पवनों का लास्ट में पहुंचना, एक रीजन हो गया उपोषण बेल्ट, दूसरा हो गया पवनों का अंतिम रूप से पहुंचना, यानी वर्षा की मात्रा कम, क्योंकि यहाँ से जो आर्द्रता लेके जाती है सबसे पहले यहाँ हो गई, फिर घास, घास क्यों है यहाँ पे, बड़े पेड़ क्यों नहीं है कि वर्षा की मात्रा सत्तर अस्सी सेंटीमीटर आगे बढ़ी, शुष्कता और ज्यादा पच्चीस सेंटीमीटर वर्षा कम। इसलिए तो बोलते हैं ना कि अधिकांश मरुस्थल महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में क्यों होते हैं, उसके दो बड़े रीजन ये हो गए। दो बड़े रीजन कौन सा हो गया, उपोषण बेल्ट और व्यापारिक पवनों का अंतिम पहुंचना या पवनों का अंतिम में पहुंचना यानी वर्षा कम होना, ये बड़े रीजन हो गए। एक तीसरा रीजन बताते हैं कि पश्चिमी किनारे पर ठंडी जलधारा, ये भी कभी कभी बताते हैं ठंडी जलधारा, लेकिन वो उतना बड़ा फैक्टर नहीं है, ठीक है। दो बड़े फैक्टर हैं मेजर रीजन मरुस्थल बनने के। एक मरुस्थल ऐसे भी बन सकता है, हाइट पे भी बन सकता है, जैसे जैसे हम नीचे से ऊपर क्यों जाते हैं वर्षा की मात्रा कम होती चली जाती है, शुष्कता बढ़ती चली जाती है। अपने लेह लद्दाख वाला देखोगे आप, यानी मरुस्थल का आप देखोगे मेनली क्या देखोगे, वहां पे वर्षा की मात्रा ही कम होती है, वर्षा ही डिसाइड करता है कि वहां पे डेजर्ट होगा या वनों का विकास होगा। मेनली क्लाइमेट ही सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है। इसका मतलब क्लाइमेटिक बाउंड्री डेजर्ट बनाती है, हमने अब तक पढ़ा किताबों में, लेकिन अभी क्या हो रहा है ऐसा कि डेजर्टिफिकेशन का जो विस्तार हो रहा है उसमें क्लाइमेट का उतना रोल नहीं है। मान सकते हैं क्लाइमेट का भी रोल है, उसको भी शामिल कर लेते हैं चलो, क्योंकि अभी जलवायु परिवर्तन भी तो हो रहा है ना, वो भी तो मरुस्थल बढ़ा रहा है, तो इसको आप आगे हैंडल करेंगे। तो ये बेसिक हमने देखा कि मरुस्थल का है। अब मेन क्वेश्चन क्या है मरुस्थलीकरण का, इसको कम ही लिखना है, इसको ज्यादा बढ़ाना नहीं है, थोड़ा बहुत ही लिखना है इसको। मेन आते हैं वही इंट्रो पे आते हैं सबसे पहले।
इसमें तो तुरंत वो आईपीसीसी का चिपका दो आराम से, इसमें उन्होंने बताया भी ऐसा। आईपीसीसी की जो सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट आ चुकी है अब, है ना, सिक्स्थ आंकलन रिपोर्ट या असेसमेंट रिपोर्ट है वो, उसका रिपोर्ट का नाम भी लिख दो। उसमें साफ साफ ये बोला गया है कि आजकल ऐसी बहुत सारी गतिविधियां हुई है, गतिविधियां जिसमें, जिसने क्या बढ़ाया, मरुस्थलीकरण को बढ़ा दिया है। कौन सी ऐसी गतिविधियां, या इंट्रो में चलो इतना लिख दिया कि ऐसी बहुत सारी गतिविधियां हुई है जिसने मरुस्थलीकरण को बढ़ा दिया है। और एक डाटा भी उन्होंने दिया था कि 2015 से लेकर 20 के मध्य एक डाटा दिया था, लगभग कितना मिलियन हेक्टर उसमें, जैसे एग्जाम्पल लिख दिया हमने 100 मिलियन हेक्टर जमीन प्रति वर्ष बंजर हो रही है, या कुछ ऐसा डाटा लिख दिया, नजदीकी डाटा लिख दिया ना कि इन 4-5 सालों में 100 मिलियन से अधिक हेक्टर भूमि डेजर्ट में बदल चुकी है। वो गतिविधियां कौन सी है, प्राकृतिक और मानवीय कारणों से। ये हमने इंट्रो में बता दिया, बढ़िया से बढ़िया इंट्रो माना जाएगा आपका। अब आते हैं बॉडी पार्ट पे। बॉडी पार्ट क्या है, ये एक इस क्वेश्चन को थोड़ा क्रिटिकल एनालिसिस पे लिखना चाहिए। आप पहले इसमें क्या लिखोगे कि जलवायु सीमाएं होती है, जो ट्रेडिशनल हमने देखा जलवायु सीमा वाला एग्जाम्पल देंगे कि मरुस्थलीकरण की या मरुस्थल की या मरुस्थलीकरण की भी कह सकते हो, या मरुस्थल की जलवायु सीमाएं होती है। इसमें आप ट्रेडिशनल वाला एग्जाम्पल दो, उसमें वो अफ्रीका वाला मैप बना के बता दो कि उपोषण वाला बेल्ट हो गया पहले, उपोषण बेल्ट में मरुस्थल ट्रेडिशनल वाला, फिर पवनों का अंतिम अवस्था में पहुंचना, ये करके आपने बताया। कभी कभी ठंडी जलधारा वाला भी एक फैक्टर बताते हैं कि ठंडी जलधारा की वजह से भी ऐसा होता है, उतना फैक्टर नहीं है वो, है ना, ज्यादा समझ रहा हूँ यूट्यूब गूगल कर लेना, उतना फैक्टर वो है नहीं, मेन फैक्टर यही पढ़ते हैं हम। तो ये हमने थोड़ा जलवायु वाले सीमा को बताया। अब मेन इस पे लिखना है, फोकस इस पे करना है कि जलवायु की सीमाएं नहीं है। अगला डिमांड बॉडी पार्ट की क्या है, जलवायु की सीमाएं नहीं तो कौन सी है फिर, जलवायु सीमाएं नहीं है तो कौन सी है। पहला लिख सकते हो प्राकृतिक कारण। प्राकृतिक कारण में हमने क्या देखा, जलवायु परिवर्तन भी देख प्राकृतिक कारण है, ये मानवीय कारणों से भी होता है, लेकिन जलवायु पृथ्वी की जो अक्षांश स्थितियां हैं उनके कारण भी जलवायु परिवर्तन होता है और वो लाखों समय में बदलाव आता रहता है, उसमें मानव का हाथ नहीं रहता है ना, लेकिन उसको बढ़ा किसने दिया, मानवीय फैक्टर ने। तो एक जलवायु परिवर्तन का भी एग्जाम्पल दे दिया आपने, ठीक है। विशेषकर आप देखोगे जो अफ्रीका का साहिल प्रदेश है ना, वो इसका एग्जाम्पल आता है कभी कभी, अफ्रीका का साहिल प्रदेश इसका एग्जाम्पल आता है कि वहां पे मेनली क्या है, आजकल जो जलवायु परिवर्तन हो रहा है उसकी वजह से सारा डेजर्ट का विस्तार किस तरफ हो रहा है, जो अफ्रीकन साउथ साहिल प्रदेश की हो रहा है। साहिल प्रदेश कौन सा है, अफ्रीका का साहिल प्रदेश ये तो है ना, मैप में आप दिखा सकते हो उसको, ये सारा के इस तरफ वाला साहिल प्रदेश है। साहिल प्रदेश में इसको बचाने के लिए क्या कर रहे हैं आजकल, एक पेड़ों की एक दीवार बना रहे हैं। कितनी बड़ी दीवार है, अफ्रीका के पश्चिमी तट से पूर्वी तट की ओर, जो इस तरफ है ना, ये देश कौन से, अल्जीरिया नाइजीरिया वगैरह कौन से देश है यहाँ पे है ना, उन देशों से लेकर मिस्र तक एक उन्होंने श्रृंखला बना रहे ताकि जो सारा मरुस्थल का विस्तार ज्यादा ना हो। थोड़ा सा ऐसे करके एग्जाम्पल देके आपने बता दिया। और रीजन क्या, अब बहुत सारे रीजन अलग अलग रीजन आएंगे। एक प्राकृतिक रीजन बताया, दूसरा आप अब बताओगे या तो मानवीय रीजन ले सकते हो या ऐसे चल सकते हो, आगे बढ़ सकते हो। तो इसमें सबसे बड़ा आता है, अब आता है मानव का भूमि उपयोग में परिवर्तन, जो अभी हमने पढ़ा था। अब भूमि उपयोग में परिवर्तन कैसा हो रहा है भाई, अब भूमि उपयोग में परिवर्तन हो रहा है तो जैसे इसमें एग्जाम्पल केस स्टडी किसके देंगे हम, जैसे इसको मैं ऊपर ले लेता हूं थोड़ा सा, बॉडी पार्ट का मेन पार्ट हम कवर कर रहे हैं कौन सा, कि उनकी जलवायु सीमाएं नहीं होती। तो पहला हमने इसमें पार्ट में कवर कौन सा बताया कि प्राकृतिक कारण बता दिए कुछ, है ना, प्राकृतिक कारण, और उसमें साहिल प्रदेश का एग्जाम्पल दे दिया कि जलवायु परिवर्तन के कारण वहां पे हुआ, साहिल प्रदेश का एग्जाम्पल दिया, साथ में वो डायग्राम बना दिया यहाँ पे, साहिल प्रदेश इसमें दिखा दिया ये, ठीक है, ये साहिल प्रदेश है यहाँ का, ये डायग्राम से दिखा दिया। दूसरा हम एग्जाम्पल देंगे भूमि उपयोग में परिवर्तन, जो कि आईपीसीसी ने सबसे बड़ा कारण ये माना है मरुस्थलीकरण का विस्तार का, भूमि उपयोग परिवर्तन, लैंड यूज इसमें परिवर्तन हुआ है, पैटर्न में बदलाव आया है। तो इसमें क्या हुआ है, इसमें हम एग्जाम्पल देंगे, जैसे इसमें क्या देंगे, एक तो वनों का विनाश, साथ में जो आसपास की जो पारितंत्र, पहाड़ी पर्वत पारितंत्र, उसका विनाश, और क्या अत्यधिक चराई, ये बहुत रीजन है ऐसे रीजन। इसका एग्जाम्पल सबसे बड़ा एग्जाम्पल है अपने यहाँ पे जो डायग्राम बना सकते हो वो, ये सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। जो थार डेजर्ट है ना, थार डेजर्ट का विस्तार किस तरफ, पूर्व की तरफ, ये डायग्राम बना देना, सबसे बड़ा रीजन आया, क्योंकि यहाँ पे कौन सी है पर्वत, कौन सा है, अरावली, अरावली का विनाश कर दिया, इसका मतलब पहले पर्वत दीवार की तरह खड़ा था, है ना, अब आपने क्या कर दिया, यहाँ से दीवारें तोड़ दी, तो जो डेजर्ट हवाओं के सारे किस तरफ विस्तार हो रहा है, पूर्व की तरफ विस्तार हो रहा है। तो आपने ये बता दिया, क्योंकि पहले तो अरावली थी ना, यहाँ पे अरावली ये थी, अब आपने क्या कर दिया, जगह जगह इनका विनाश कर दिया, तो विस्तार हो गया। तो केस स्टडी किसके लिए किया आपने, थार डेजर्ट की, आप बता सकते हो इधर उत्तर प्रदेश की तरफ, दिल्ली की तरफ, है ना, उधर मतलब इसका विस्तार हो रहा है। कभी सुना होगा ना कि थार डेजर्ट का विस्तार भारत में और कहीं भी हो रहा है, वो रीजन ये था। तो आपने ये बताया भूमि परिवर्तन वनों का नहीं बताया। तीसरा रीजन कृषि पारितंत्र में बदलाव, इसमें क्या हुआ, आपने ये देखा होगा, जैसे इसमें केस स्टडी जो आएगी पंजाब हरियाणा वाली आएगी, हरित क्रांति प्रदेश। हरित क्रांति प्रदेश में क्या हुआ, बहुत ज्यादा उन्होंने केमिकल वगैरह यूज किया, तो आज वहां की जमीन होगी बंजर। आने वाले वक्त में ऐसे बताते हैं विद्वान की एक समय ये होगा कि यहाँ पे बहुत कम उत्पादन खाद्यान्न बचेगा और जमीन ऐसी पड़ी रहेगी, मतलब अत्यधिक सिंचाई के कारण ऐसा हुआ। या वहां पे क्या हुआ, ग्राउंड वाटर क्राइसिस आने लग गया, जल संकट की वजह से ऐसा क्या होगा, फिर खुला पड़ा है, खुला पड़ेगा तो मिट्टी उड़ेगी आराम से, विस्तार होगा उसका। जैसे हमारे यहाँ होता है, जैसे गर्मियों में अक्सर क्या होता है, जब फसलें नहीं होती खेतों में, जब आंधियां चलती है तो यहाँ की मिट्टी उड़ के कहाँ चली जाती है, डेजर्ट का विस्तार ही तो हो रहा है धीरे धीरे, और क्या हो रहा है, है ना, ऐसे करके आपने बताया। तो ये बताया कृषि पारितंत्र। अत्यधिक सिंचाई का और भी एग्जाम्पल हो कहीं और देशों का, वो लिख सकते हो आप। अत्यधिक सिंचाई में ऐसा हुआ था कि जैसे कुछ इस दक्षिणी स्पेन में घटना घटी थी, विशेषकर वो उसको भी क्लाइमेट चेंज के साथ जोड़ा गया था, लेकिन वहां मानवीय कारण भी थे, तो ऐसा ही क्रिएट कर दिया। देखो यहाँ स्मार्ट बन जाओ, क्रिएट कर दो। आपको कहीं भी न्यूज़पेपर में पढ़ा कि आजकल यूरोप में ऐसी घटना बढ़ रही है, अफ्रीका में ऐसी घटना बढ़ रही है कहीं, तो एग्जाम्पल फिट कर दो वहां पे ना, उसे आपका काम बन जाएगा। तो ये सब कारण क्या बता रहे हैं कि भाई जलवायु ही नहीं और अन्य कारण भी है। अच्छा, एक हमने नगर का भी दे दिया, नगर में भी बंजर भूमि कैसे हो रही है, वो हो गया ना डेड जोन।
किसका, जो वेटलैंड वगैरह है, सुपोषण वगैरह, इसका भी एग्जाम्पल आ गया, ये भी डाल दो। सागरों में भी ऐसे बहुत सारे डेड जोन है, ऐसा कह रहे हैं कि आने वाले वक्त में वो मरुस्थल बन सकते हैं। मरुस्थल का मतलब होता है वहां वनस्पति पारितंत्र का अभाव, कभी कभी ऐसा लिया जाता है। तो कुछ डेड जोन का बन सकता है सागरों में भी, कि जैसे प्रवाल पारितंत्र है ना, वो कहीं नष्ट हो जाए, पूरा डेड जोन बन जाए, वहां कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई पारितंत्र बचा ही नहीं, वहां पे केमिकल रिएक्शन होके ऐसा हो गया, तो वो भी आप मरुस्थल में शामिल कर सकते हो। थोड़ा बहुत बता सकते हैं कि वो सागरी मरुस्थल है वो, है ना, झीलों का मरुस्थल हो गया, ऐसा करके भी आपके कॉन्सेप्ट देखो बढ़ रही है आगे, है ना। शहरों वाला बता दिया, गाँव का बता दिया, और क्या रीजन हो सकते हैं मरुस्थलीकरण के। वनों का विनाश कहीं हुआ उसके कारण डेजर्ट बन गया हो, वो बता सकते हो। वर्षा में पैटर्न का बदलाव वो तो है ही, मरुस्थलीकरण के लिए जिम्मेदार है ही। बाकी हमारी जो गतिविधि है, अच्छा आजकल ये जो ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है उसके कारण सीओ टू मीथेन रिलीज कर रहे हैं। हमारा कौन सा जो जीवाश्म ईंधन का हम अत्यधिक उपयोग कर रहे हैं, ये भी आगे आने वाले वक्त में कहीं कहीं ऐसे पेज बना रहा है कि पहले अच्छी वर्षा जहां हो रही थी वहां अब वर्षा नहीं हो रही, जहां वर्षा नहीं हो रही वहां वर्षा हो रही है, तो ये कैसा परिवर्तन आ रहा है जलवायु परिवर्तन की वजह से ना, तो वो भी सारे एग्जाम्पल देके बताओ। और इसमें भी लास्ट में है ना, उदाहरण तो हमें देने क्वेश्चन की डिमांड थी, खूब सारे उदाहरण दे दिए, मैप बना दिए, एग्जाम्पल दे दिए, और लास्ट में इसमें भी समाधान बताओ। एक समाधान का पॉइंट आना ही चाहिए। कैसे आना चाहिए समाधान का पॉइंट? जब हमने कारणों की बात की तो समाधान को क्या करो, डायग्राम से लिखो, बाकी मत करना ऐसा कोई एक्सपेरिमेंट। डायग्राम बनाओ, कैसे बनाएंगे, इसमें भी आपके पास एसडीजी लक्ष्य कौन सा है, एसडीजी लक्ष्य लिखो। एक तो यूएन, ये जरूर आएगा, अब यूएन सीसीडी ये आएगा। आपको पता है सत्रह जून को वो क्या बनाता है, मरुस्थलीकरण विश्व, इसको रोकथाम दिवस बनाता है। तो उसके लिए कई बार जैसे आपने देखा होगा वहां से अच्छे कीवर्ड निकल के आते हैं। एक बार वहां से कीवर्ड निकल के आए थे फोर एफ, फोर एफ निकल के आए थे कि यदि हम ऐसा कर लें, यदि हम हमारे फूड को सही कर लें, हमारे फ्यूल को सही कर लें, हमारे जो फीड यानी चराई जो होती है उसको सही कर लें। एक और था एफ, इसमें फोर एफ की उन्होंने कॉन्सेप्ट दी थी। ये लिखो, ऐसे इनोवेशन होते हैं ये, है ना। फूड फ्यूल, एक फाइबर था शायद, फाइबर है ना, फाइबर था, रेशे वगैरह जो होते हैं ना, वो भी कृषि का एक प्रोडक्शन होता है, कपास इनकी खेती या कुछ और हो सकता है उसमें, दालें वगैरह भी हो सकती है, है ना। ऐसा नॉर्मली हम देख सकते हैं, यदि फाइबर का जो मैं समझ पा रहा हूँ, फाइबर दालों में भी बहुत सारे फाइबर होता है, या ऐसी फसलें जो कि इको फ्रेंडली हो, है ना। जैसे हमारे यहाँ मतलब मोटे अनाज को हम शामिल कर सकते हैं, जैसे राजस्थान के अंदर मोटे अनाज क्या होता है, कम वर्षा में हो सकता है, इसके लिए हमें एक्स्ट्रा मतलब वो पानी का कंजप्शन वो नहीं करना पड़ेगा। फूड, वो फूड में भी आ जाता है, फूड ऐसा कंजप्शन होना चाहिए। कई बार बोलते हैं ना कि जैसे जो मीट प्रोडक्ट होते हैं वो ज्यादा मतलब कार्बन उत्सर्जन में योगदान देते हैं, क्योंकि एक मीट को प्रोडक्ट करने में कितना वो लगता है। मैं यहाँ पे किसी का वो खाद्य वो आवाज नहीं उठा रहा हूँ, मैं नॉर्मली बोल रहा हूँ कि उसका कोई विकल्प हो सकता है क्या, ठीक है। फ्यूल मतलब रिन्यूएबल एनर्जी, तो इसको भी इस्तेमाल कर सकते हो, four F concept. English medium वाले ऐसा बहुत ज्यादा करते हैं, ध्यान रखना। हम क्या करते हैं, पीछे जाते हैं, थोड़ा सा डरते हैं इन चीजों का इस्तेमाल करने से, पता नहीं क्या होगा। जैसे मैं एग्जाम में सेम टू सेम ऐसा क्या आऊंगा, फोर एफ लिखा ये करके आऊंगा बस। हाँ, ज्यादा ये कर सकते हैं कि हिंदी में लिख दो इनको, फाइबर फीड ये कर सकते हैं हम। फूड मतलब फ्यूल हो गया, यानी ऊर्जा हो गई, यानी फ्यूल वैसा लिख सकते हो, फ्यूल, या ऐसा भी जल्दी में लिखना चाहो तो ऐसा भी लिख सकते हो। और क्या हो सकता है, और इसका क्या हो सकता है, फिर व्यक्तिगत जिम्मेदारियां, है ना, व्यक्तिगत एग्जाम्पल हो गए, सरकार की भूमिका, अलग अलग देशों में अलग अलग कॉन्सेप्ट चल रही है इसको रोकने के लिए। अफ्रीका वाले साहिल प्रदेश की दीवार निकाल दो यहाँ पे, वो जो अफ्रीका में ग्रीन बेल्ट दीवार बन रही है एकदम सारा मरुस्थल का आगे का विस्तार न हो, जो ये हो रहा है ना अरावली में में हो रहा है, तो इनको रोकने के लिए कई उपाय सुझाए हैं उन्होंने कि एक तो बिल्कुल अरावली पर्वतमाला अब ऐसी कंडीशन में आ चुकी है और शिष्ट पहाड़ी बन चुकी है कि इसमें कोई खनन नहीं होना चाहिए, खनन पर प्रतिबंध होना चाहिए, है ना। एक तो ये उन्होंने बताया था, विद्वानों ने बताया था, जो कि नहीं रोक पा रहे हैं ये लोग, माफिया लोग अभी भी काम कर रहे हैं, सब मिली भगत से सब हो रहा है। और कुछ ऐसा बताया था जहां पे पेच बन गए, रास्ते बन गए, दीवार के बीच में जो रास्ता बन गए वहां पे कुछ या तो पेड़ पौधों की श्रृंखलाएं लगाई जाए वहां पे, है ना, मरुस्थलीकरण के विस्तार को रोकने के लिए। एक सबसे बड़ा मुझे देखने को मिला, राजस्थान में काफी बदलाव आया है। इंदिरा गांधी नहर के बाद में राजस्थान में एक बदलाव आया कि यहाँ इस क्षेत्र में काफी वनों का विस्तार किया जा रहा है, है ना। वहां पे आप देखना कई बार मानसून से पहले बीजों का छिड़काव किया जाता है, वहां पे बहुत सारे ऐसे जंगल बनाए जा रहे हैं जो वहां की जलवायु के अकॉर्डिंग होंगे। वहां पे जैसे आप खेजड़ी, बबूल ये देखोगे राजस्थान में झाड़ियां ये आजकल काफी लगाई जा रही है। तो ऐसे भी एग्जाम्पल बताओ भाई, मरुस्थलीकरण को रोकने के लिए बहुत उपाय, जो हमने कारणों की चर्चा की तो उपाय भी तो हमारे पास बहुत सारे हैं। हमारा मतलब जीवाश्म ईंधन को रोक के रिन्यूएबल एनर्जी लाएंगे हम तो कितना फायदा होगा। और जहां जहां ऐसी घटना घट रही है वहां पे मतलब ऐसी एग्रीकल्चर को बढ़ाओ जो तो कम मतलब पानी यूज करके मिट्टी को बांधे रखे, मतलब ऐसा करके आप अपने आंसर को बता सकते हो। तो आप बताओ, आप लोगों ने इसी कॉन्सेप्ट पे लिखा ना, क्वेश्चन की जो डिमांड थी समझ गए ना इजीली। इस वाले पार्ट पे ही ज्यादा लिखना था, वो जो पहला वाला पार्ट था ना, जैसे मैंने इसमें मॉडल आंसर लिख रहा था तो मैं गलती से उस पार्ट पे ज्यादा लिख गया, तो बाद में एहसास हुआ कि यार बच्चों को ये बात बतानी है कि ऐसा नहीं करना है, ये हमें अभी सीख लेना, हमारी गलतियों को अभी पकड़ लेना कि हम कहाँ कहाँ कमियां करते हैं ना, उससे बहुत फायदा मिलेगा। मेनली फोकस हमें इन दो पार्ट पे करने थे, एक कारणों पे, एक उसके समाधान पे, है ना, और थोड़ा क्रिटिकल एनालिसिस करना ही था उसमें, ठीक है। हाँ दिनेश नारायण, ऐसा आप लिख सकते हैं, अनुभव बिल्कुल सही लिखे आप। हाँ अरल सागर वाला एग्जाम्पल बहुत अच्छा है, वो भी तो मरुस्थल हो रहा है। वहां पे क्या हुआ, अत्यधिक सिंचाई के कारण वैसा हुआ कि वहां की नदियों का उन्होंने अत्यधिक सिंचाई या फिर आप कह सकते हो उस पानी को उन्होंने उपयोग ले लिया बहुत ज्यादा इंडस्ट्री या ऐसी चीजों में ना, तो उसकी वजह से भी आप सूख गए वो क्षेत्र। जो एक अरल सागर में आप देखो नदियां आ रही थी, अमूर दरिया, सरदरिया आती थी, वो सारी सूख गई, सूख गई तो वहां का क्षेत्र डेजर्ट बन जाएगा आने वाले वक्त में, मरुस्थलीकरण का विस्तार वहां पे हो जाएगा। हाँ ऐसे पॉइंट दिया करो बच्चे, बच्चे आप लिखते हो तो बहुत अच्छा लगता है, ऐसे कैसे एग्जाम्पल दे रहे हो आप। अत्यधिक पेस्टिसाइड के उपयोग से भूमि बंजर हो रही है, बिल्कुल आप हरियाणा का एग्जाम्पल विकास आपने दिया एग्जाम्पल, ग्रीन बॉल का एग्जाम्पल दिया, अरावली का मतलब हाँ बिल्कुल सही दिया है, ठंडी धारा भी ठीक है, वो तो बात कर चुके हैं हम। मुनिंद्र प्रताप, अब आपने यदि पहले वाली वीडियो नहीं देखी तो आपको कैसे पता होगा लैपटॉप में भी एक्सेस, मैंने कितनी बार शेयर कर दिया है, टेलीग्राम पे लिख दिया कि जिनको लैपटॉप में क्लास लेनी है वो जाए कौन सी वेबसाइट पर, W W dot study with DJ, मैंने कितनी बार बता दिया है। अभी क्लास में ऐसी बातें नहीं, मेरे हिसाब से लास्ट में लेकिन मेरे सामने कमेंट आ गया तो लिख देता हूँ। आपको गूगल में जाके करना है ये ना, डब्ल्यू डब्ल्यू तीन है, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट फिर स्टडी विद डीजे ये डॉट कॉम, इस वेबसाइट पे जाके क्रोम में जाना यार, गूगल क्रोम जो ओरिजिनल होना चाहिए ना, गूगल क्रोम में जाके इसको देख लेना। लैपटॉप में देखना चाहो, आईफोन में देखना चाहो, या आपके मोबाइल में भी देखना हो तो गूगल क्रोम में जाके डेस्कटॉप मोड में लॉगिन होगा। अदरवाइज सिंपल में लॉगिन का नहीं आएगा, लॉगिन आएगा कोने में लॉगिन करने का, तो वो कर लेना अब। ठीक है, ये सारी चीजें वीडियो में बहुत बता चुका हूँ तो पता होना चाहिए, शायद आपने पहले वीडियो नहीं देखे होंगे इसलिए नहीं पता आपको, पहले वाले रिकॉर्डेड वीडियो भी देख लेना आप। ऑप्शन होता है, बाकी जो टीम है वो आपको हेल्प करती है, वो नंबर आजकल टीम के पास चले गए अब, अभी मेरे पास नहीं है। अब मैंने टीम एक डेडिकेट टीम रखी है कि आपकी हेल्प करेंगे वो, आपको कहाँ लॉगिन नहीं कर पा रहे हो तो वो जो नंबर दिए गए हैं व्हाट्सअप नंबर है ना, और ऐप के ऊपर सबसे ऊपर भी थंबनेल में एक नंबर दिए गए हैं, उन पर कॉल कर सकते हो, है ना। चलो फिर आगे इसका मॉडल आंसर भी देख लेते हैं, बाकी तो मैंने समझा दिया मोटा मोटी क्या था इसमें, डिमांड क्या थी इसकी। ठीक है, तो कभी कभी क्या होता है हमारे पास रिपोर्ट नहीं होती है तो जो क्वेश्चन में पूछा गया वही लिखते हैं हम। क्या पूछा गया कि मरुस्थलीकरण से तात्पर्य क्या है, उपजाऊ मृदा व भूमि का शुष्क दशाओं से अनुपजाऊ में बदलने से है। या थोड़ा सा इसको शुष्क दशाओं से नहीं लिखे से लिखते हैं कि आजकल ऐसी गतिविधियों के कारण क्या हो रहा है, डेजर्ट का विस्तार हो रहा है। और जैसे इसमें लिखा भी है संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार, अब जैसे मेरे पास यहाँ एग्जैक्ट वो डाटा उसमें याद नहीं है तो मैंने क्या लिखा फ्लो में, संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार ये सही भी था डाटा कि 2015 से 20 के मध्य क्या हुआ, 100 मिलियन से अधिक जमीन मरुस्थल में बदल गई। ये प्रतिवर्ष था या ऐसा करके था, मतलब कोई नहीं, डाटा एग्जैक्ट पता नहीं हो तो उसके आसपास लिखने की कोशिश करो। ठीक है भाई, अब हम परंपरागत रूप से देखते हैं, जैसे थोड़ा सा क्रिटिकल एनालिसिस करना चाहिए, उसकी डिमांड भी थी। परंपरागत रूप से देखें जलवायु उसके प्रमुख कारक है, जैसे उपोषण बेल्ट हो गया, पवने हो गई या ऊंचाई वाला मामला हो गया, वहां पे अलग अलग दे दिया और इसमें मैंने डेजर्ट दिखा दिया। तो इसमें मेरा काफी पार्ट चला गया, ट्रेडिशनल वाले पार्ट पे चला गया जो उतनी सारी डिमांड नहीं थी। लेकिन कभी कभी लगता है ऐसा लिखना भी चाहिए, वो तो आप बताओ क्या डिमांड थी, है ना। ठीक है, मेनली फोकस इस पे करना चाहिए था, ज्यादा स्पेस इस पे जाना चाहिए था। वैसे मैंने वहां गंवाया उसको ना, थोड़ा सा ज्यादा स्मार्ट बनने के चक्कर में <laughs> स्पेस चला गया, तो ये भी ध्यान रखना आप। वर्तमान मरुस्थल जलवायु सीमाएं नहीं है, जैसे इसमें आप एग्जाम्पल दिया भारत थार मरुस्थल का पूर्व के विस्तार, आराम से मैप बनाया और दिखा दिया इसको। और इसके रीजन क्या थे, अत्यधिक चराई, वनस्पति विनाश, शुष्कता, अरावली पर्वत और पूर्व की ओर। जैसे कई बच्चे लिखते हैं किस तरह से लिख सकते हैं, लिख सकते हैं शॉर्ट में जब लिख रहे हैं तो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। पहले भी मैं लिख के आया हूँ, अभी भी आगे भी लिखूंगा। अब समझ में आ गया ना कि कैसे स्मार्ट बनना है। अरावली पर्वत का विनाश किया पूर्व की ओर, अवैध खनन वगैरह वहां पे चल रहे हैं भूमि के। अवैध खनन का तो बहुत ज्यादा कॉन्सेप्ट है, ये तो मतलब साउथ इंडिया के अंदर भी डेजर्ट बना देगा, बहुत जगह ऐसा ऐसा होने को आया है, क्योंकि वहां पे बंजर पड़ी रहेगी वो जमीन, वहां पे कुछ होना जाना तो नहीं, आगे आने वाले वक्त में बंजर ही रहेगी, मरुस्थलीकरण का विस्तार होगा वहां पे भी। ठीक है, इसके अलावा उत्तर पश्चिम भारत में हरित क्रांति का प्रदेश इसमें दिखा दिया ऐसे करके। साहिल प्रदेश वाला भी एक आना चाहिए था, आया है वैसे, जलवायु परिवर्तन में आया है इसमें। साहिल प्रदेश में क्या वर्षा का प्रारूप चेंज हो गया, तो वहां शुद्ध दशाएं बन गई और अब क्या हो रहा है, सारा डेजर्ट का विस्तार हो रहा है साहिल प्रदेश में। ये एग्जाम्पल देके बता दिया, थोड़ा मैप आ जाता तो और बढ़िया रहता, छोटा सा यहाँ पे एक छोटा सा मैप बना देते।
जल व भूमि संसाधनों का दुरुपयोग हम कर रहे हैं, अत्यधिक सिंचाई वगैरह ये कर रहे हैं, बंजर भूमि। वैसे कॉन्सेप्ट क्लियर होगी, पहला वाला भी मैंने अच्छे से कवर किया, सेकंड पार्ट भी किया, लेकिन इसमें सॉल्यूशन पार्ट फिर रह गया। लगातार मेरी कमियां मुझे समझ में आ रही है कि मेरी कमी ये थी कि मुझे स्पेस किसके लिए नहीं मिल रहा है, सॉल्यूशन वाले पार्ट के लिए मुझे स्पेस ही नहीं मिल रहा है। इसका मतलब जो ऊपर नहीं ज्यादा पूछा गया उसको ज्यादा नहीं लिखना है, उसको शॉर्ट में निपटाना है। ये कमी अच्छा यही पता लग गई, आपके सामने पता लग गई है ना। तो अब मैं सुधार कर लूंगा और आप भी ऐसे सुधार कर लो जैसे मैंने सुधार किया है कि सॉल्यूशन पार्ट भी आना चाहिए। मुझे बार बार लग रहा है मेरा ये स्पेस कहाँ जा रहा है, स्पेस जा रहा है फालतू की बातों में, उतनी उसकी डिमांड नहीं थी जो मैं बनाया था वर्ल्ड का, ये मैं डेजर्ट दिखाया था, ज्यादा डिमांड नहीं थी उसकी, है ना, उसको शॉर्ट करना चाहिए था मुझे। यानी इसमें इस पार्ट को या तो चलो मैप बना देते, ये या तो ये मैप बना दिया तो ये इतना बड़ा बनाया था, इसको कम करना चाहिए था मुझे, इसको बिल्कुल शॉर्ट में लिखना चाहिए था, थोड़ा सा स्पेस बच जाता मेरा। सॉल्यूशन वाला पार्ट के लिए स्पेस चाहिए था मुझे वैसे एक, है ना, तो वो रखना ही रखना है। जैसे कहीं वो स्पेस मिला नहीं है तो अब ध्यान रखना सॉल्यूशन पार्ट आपका स्पेस आना चाहिए। अभी मैं बता चुका हूँ उसको रोकने के लिए कई उपाय अपने पास। अब आप यूएनसीसीडी का एग्जाम्पल देके लिख दो, अभी जो हमने डिस्कशन किया था सॉल्यूशन पार्ट एसडीजी वगैरह ये सब लिख के कर सकते हो। लास्ट में हम कर सकते हैं तो कह सकते हैं कि डेजर्टिफिकेशन न केवल जलवायु की देन है अपितु जो तीव्र मरुस्थलीकरण है वो मानवीय गतिविधियों के कारण बढ़ रहा है, ये हमने बता दिया। चलो ये समझ में आया ना, अच्छे से आया ना समझ में? हाँ साइन लैंग्वेज का कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। इससे फायदा ही होता है कि हम कम समय में, मतलब जैसे साइन लैंग्वेज क्या है, जैसे ये एरो दिखा रहे हैं, एरो का मतलब ये तो है ना भाई, यहाँ पे उदाहरण लिखा हमने तो उसमें भी एरो का मतलब ऊपर मतलब बढ़ रही है, नीचे घट रही है, तो साइन लैंग्वेज कर ही सकते हैं, कोई इशू मुझे नहीं लगता उसमें। मैंने पहले किए हैं कई बार, ऐसी बात नहीं है नहीं किया है। जो यहाँ लिख रहा हूँ वही एग्जाम में लिख के आऊंगा, कोई बदलाव थोड़ी आ जाएगा। यहाँ मेरे आंसर में आप कितनी बार देख सकते हो, और नंबर भी मिले हैं, मतलब जीएस में मेरे चार सौ बारह तेरह आ चुके हैं पहले भी, है ना। हिंदी माध्यम में यही तो चैलेंज रहता है, चार सौ प्लस आना ही बहुत मुश्किल काम होता है, कुछ गिने चुने लोगों के आते हैं, है ना, तो आ चुके हैं पहले, और बीच में भी ठीक ठाक स्कोर रहा है, मतलब ऐसी बात है। दिनेश शरण, यहाँ सभ्यता सिंधु घाटी वगैरह मत यूज करो ना, यहाँ प्रैक्टिकली यूज करो ज्यादा। थोड़ा सा ऐसे क्वेश्चनों में अपने पास वैसे भी स्कोप अच्छा है एनवायरनमेंट इनका आए बहुत सारे रिपोर्टों का, एसडीजी लक्ष्य का, ये सिंधु सभ्यता वगैरह आप हिस्ट्री में थोड़ा यूज करना, यहाँ स्कोप है ही नहीं एक्चुअल में आपके पास। आप देख रहे हो ना मेरा एक एक नंबर क्यों कट रहा है अभी, मुझे इन इन क्वेश्चन मिलेंगे मुश्किल से पांच, साढ़े चार या पांच नंबर ही मिलेंगे, छह नंबर नहीं मिलेंगे इनमें, क्योंकि मेरी कमी है स्पेस में। एक तो मैं फालतू बातों पर मेरा स्पेस ज्यादा गंवा रहा हूँ, एक समाधान वाले पॉइंट पे कम लिख पा रहा हूँ या लिख नहीं पा रहा हूँ, तो ये एक बड़ा संकट है। आगे से ध्यान रखूंगा इसको कैसे, आगे जैसे कल परसों में हम लिखेंगे इस पार्ट पर विशेष गौर करेंगे, सुधार लाएंगे <laughs> जल्दी से इसमें सुधार लाना जरूरी है। चलो नेक्स्ट, पर्वत पारितंत्र तो आप जानते हो, ये तो बहुत सिंपल है आपके लिए। पर्वत, इसमें तो बहुत अच्छे एग्जाम्पल, हाल ही वाले एग्जाम्पल भी आप डालोगे, पर्वत पारितंत्र का एग्जाम्पल। अब क्या हो रहा है वहां डेवलपमेंट की जो पहल हो रही है, एक एक कीवर्ड को तोड़ लो, देखो क्वेश्चन को तोड़ने का ये फायदा है। एक तो हमारे पास है ये पर्वत पारितंत्र, चलो ये पर्वत पारितंत्र है, ठीक है, ये पर्वत पारितंत्र आप इसको बना सकते हो ऐसे, ठीक है, ये पर्वत पारितंत्र हो गया। और यहाँ क्या क्या डेवलपमेंट हो रहा है पहाड़ों में? पहाड़ों में डेवलपमेंट हो रहा है, एक तो यहाँ पे बांध बनाए जा रहे हैं, पानी जमा हो रहा है, नदियां बांध बन रहा है, विकास हो रहा है ना, बांध बांध हो गया। और क्या हो रहा है यहाँ पे, जैसे कोई पुल बनाया जा रहा है या सड़कें यहाँ पे बनाई जा रही है, तो सड़क और पुल हो गया, ये क्या डेवलपमेंट ही तो है ना। पुल, ये पुल कैसे लिखेंगे, बांध पुल हो गया, ठीक है। और क्या हो रहा है, पर्यटन, तो पर्यटन के लिए क्या क्या हो सकता है? अब पर्यटन के लिए चाहिए आवास, यहाँ पे कोई आवासीय कॉलोनी हो गई या कोई लग्जरी कॉलोनी होगी पर्यटन बढ़ावा देने के लिए, पर्यटन हो गया। या और क्या हो रहा है, पर्यटन के लिए आधारभूत ढांचे में बदलाव, नदी का कैचमेंट एरिया वाले बदलाव हो सकता है, है ना, आधारभूत ढांचे में बदलाव हो सकता है। पर्यटक खुद क्या करते हैं, पर्यटक खुद भी तो काफी कूड़ा कचरा कूड़ा हिमालय में आपने एक रिपोर्ट देखी होगी, एवरेस्ट पर कैसे कूड़ा बढ़ रहा है, कच-, कचरा बढ़ रहा है, वहां जो खाली ऑक्सीजन टैंक है या प्लास्टिक जो बोतलें सारी जाके डंप करके आ रहे हैं, वो भी तो कर रहे हैं ना। साथ में पर्यटक कभी क्या करते हैं, कुछ पर्यटक गलतियां करते हैं, सिगरेट बीड़ी भी पीते हैं, वहां पर्यटन जंगलों में फेंक दी तो आग लग जाएगी, आग लग जाएगी तो पर्वत पारितंत्र में बहुत सारे नुकसान हो जाएंगे। ऐसे सोचो, थोड़ा थिंकिंग करो। देखो ऐसा मैंने कहीं कोई ऐसा चीज नहीं लेके आऊं जो एक नॉर्मल नहीं, जो आप नहीं सोच सकते हो। तो क्वेश्चन को तोड़ना है कि पर्वत पारितंत्र में जो विकास पहल हुई है और ये जो पर्यटन हुआ है, इसकी वजह से क्या हुआ, अब नेगेटिव इंपैक्ट आ गए इनके, है ना। नेगेटिव इंपैक्ट क्या क्या आ गए, अब बांध बनाए तो इससे खतरा क्या है, एक तो आपने देखा होगा टिहरी जो वाला बांध है, इस पर विद्वान कई बार चेतावनी दे चुके हैं कि टिहरी बांध के कारण हो सकता है भविष्य में यहाँ बहुत ज्यादा पानी आ जाए, क्योंकि ग्लेशियर पिघल रहे हैं, पानी की मात्रा ज्यादा हो जाएगी तो बांध टूट जाएगा, बांध टूट जाएगा तो कितने गांव, हजारों लोग, लाखों लोग मारे जा सकते हैं। तो पर्वतीय पारितंत्र में इस बात का ध्यान रखना है कि बांध कैसे बने। हालांकि डेवलपमेंट भी बहुत जरूरी है और सरकार ने जो बांध बनाए उसकी सेफ्टी वगैरह बहुत अच्छी है, मतलब मैं डरा नहीं रहा हूँ इस चीज को लेकर, वो भी सब चीजें की, लेकिन एक देखा जाना चाहिए कि पर्वतीय पारितंत्र में क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। एग्जाम्पल के लिए जैसे वहां पे जो भी राजमार्ग बन रहे हैं वो भी जरूरी है, क्योंकि पर्यटन बढ़ेगा, लोगों की आजीविका बढ़ेगी, वो सब जरूरी है। लेकिन हमें पहले किसको रखना होगा, पर्वतीय पारितंत्र को पहले रखना होगा कि जो हम जो चीजें कर रहे हैं इसमें भी वो इन्वायरमेंट असेसमेंट होना चाहिए कि इनसे क्या हो सकता है, हमें दीर्घकालीन सोच रखनी पड़ेगी कि क्या नुकसान हो सकता है, है ना, ऐसे करके। क्योंकि बाकी तो हम जानते हैं इनका विकल्प वाले रास्ते क्या हो सकते हैं। जैसे हमने ये देखा जो उत्तराखंड में पहले जो ग्लेशियर पिघले और वहां ऐसा बताते हैं कि वहां जो विद्युत वाली चीजें बनी हुई थी, बांध बनाए गए, तो उनके कारण जो पारितंत्र उसमें नुकसान हुआ है, है ना, उसकी वजह से फिर ये जो प्रभाव देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, ऐसे देखने को मिल रहे हैं। तो हमें ये देखना पड़ेगा कि डेवलपमेंट और पर्यटन से क्या ऋणात्मक प्रभाव आए हैं। हमने इसका पर्यटकों का एग्जाम्पल दिया, हिमालय के अंदर कचरा और दावानल, ऐसे एग्जाम्पल आपने दिए, तो इनको कैसे पुनर्स्थापित कर सकते हैं, ये आपका है सॉल्यूशन पार्ट। आपके पास क्या सजेशन है इसके? अब देखो क्वेश्चन को मैंने खोल दिया, तोड़ दिया, अब आप समझ गए क्वेश्चन में क्या पूछा गया था। आते हैं इस पे, जैसे इंट्रो पार्ट पे आते हैं, तो इंट्रो पार्ट में अब तो आपके पास बहुत सारा है। अब बॉडी चेंज कर दो, पहले आईपीसीसी को बहुत इस्तेमाल कर दिया, अब आ जाओ यूएनईपी।
UNEP United Nation Environment Programme के अनुसार, है ना, इन्होंने क्या बताया है कि पर्वतीय क्षेत्रों में क्या हुआ है हाल ही में, मतलब पर्यटन भी एक तो बताया कि इसकी ग्रोथ है ना पचास परसेंट देखी गई है। इसकी वजह से क्या हुआ, अब हमें सरकार पे देशों पे दबाव है, साथ में लोकल जो लोग हैं उनके भी डेवलपमेंट की बात हो रही है, तो इससे क्या हुआ होगा, आधारभूत ढांचे की निवेश की क्षमताएं बढ़ रही है। जैसे आपने देखा होगा चार धाम यात्रा, क्यों इसका इतना मतलब, या आप कह सकते हो जो टनल वगैरह बनाए जा रहे हैं, क्यों? क्योंकि कहीं ना कहीं डिमांड सप्लाई है। या आप ये भी देख रहे हो कि यार पहाड़ी क्षेत्रों के लोगों का भी विकास होना चाहिए, हमारा उद्देश्य तो सही है भाई कि पहाड़ी लोगों का भी मतलब एक विकास होना चाहिए, पर्यटन बढ़ना चाहिए, आजीविका बढ़नी चाहिए, एक अर्थतंत्र काम करना चाहिए। तो डेवलपमेंट तो बहुत जरूरी है, हम मानते हैं इस बात की, डेवलपमेंट कंपलसरी है, मानते हैं, लेकिन डेवलपमेंट कैसा होना चाहिए, सस्टेन डेवलपमेंट होना चाहिए। हमें यह भी देखना होगा कि हम ऐसे क्या रास्ते बना सकते हैं, कौन से हमारे पास विकल्प हो सकते हैं कि हम पर्वतीय पारितंत्र के साथ ज्यादा छेड़छाड़ ना करें, है ना, वो भी हमें देखना होगा। ठीक है, आधारभूत ढांचा जो भी है इसकी डिमांड बढ़ी है, तो यूएनईपी के अनुसार आपने दोनों चीजों का एक साथ लीजिए कि डेवलपमेंट, विकास और पर्यटक दोनों से ऐसी घटना बढ़ी है, इसमें ग्रोथ देखने को मिल रहा है, इससे कई सारे संकट देखने को मिले हैं। और बाद में ये बता सकते हो यूएनईपी के अनुसार, बस संस्था चेंज कर दी हमने, थोड़ा सा दिमाग लगाया, हाँ ऐसा कर सकते हैं। अब आते हैं बॉडी पार्ट पे, चूंकि क्वेश्चन ढाई सौ बढ़ गए, तीन पेज खाली है, तो इसमें खुल के लिख सकते हैं आप। बॉडी पार्ट में क्या क्या हो सकता है, ठीक है, कैसे मतलब इससे नुकसान पहुंचा है, पहले तो ये बताओ कि इससे क्या नुकसान पहुंचा है, विकास और पर्यटन से नुकसान, विकास एंड पर्यटन से क्या क्या नुकसान हुआ है, नुकसान, ठीक है, नुकसान और प्रभाव साथ में लिख सकते हो। अब इसको बुलेट पॉइंट में पांच छह ऐसे अलग अलग एग्जाम्पल देके पॉइंट बताओ। जैसे अभी क्या याद आ रहा है, विकास और डेवलपमेंट का क्या याद आ रहा है, अभी मुझे ये याद आ रहा है, अभी पहला ही तो ये आ रहा है विकास, मतलब पश्चिमी घाट, पश्चिमी घाट हाल ही में वायनाड त्रासदी, इसमें क्या हुआ, जो आपने माधव गाडगिल वगैरह उन्होंने पहले ही कहा था कि यहाँ पे ज्यादा मत करो, माधव गाडगिल है, कस्तूरी रंगन, उन्होंने पहले ही कहा था कि ये इको सेंसिटिव जोन है, यहाँ पे ज्यादा मतलब खनन वगैरह ये करने गए ना तो बहुत ज्यादा इसके आगे आने वाले वक्त में इसकी त्रासदी झेलने को मिलेगी। हाल ही में आपने देखा भी होगा केरल में हर साल आप भूस्खलन आने लग गए, तो ये आपने बताया पश्चिमी घाट का कारण बताया, डेवलपमेंट की वजह से ऐसा हुआ, एग्जाम्पल देखिए, कमेटी देखिए, वहां पे भी वो डायग्राम बना के बता दिया आपने ऐसा करके, ठीक है। आप जो उत्तराखंड वाली जो घटना घटी थी, उत्तराखंड का एग्जाम्पल देखिए बताओ, वहां क्या हुआ, बांध विद्युत वाली ये कॉन्सेप्ट वगैरह, इनकी वजह से क्या कॉन्सिक्वेंस हुआ, आप ये बता सकते हो। इसके अलावा नदी का कोई एग्जाम्पल देखिए बताओ, नदियों का जो पर्वतीय पारितंत्र में वहां पे उनके कैचमेंट को उनको नुकसान पहुंचाया तो उसे कैसे हुआ। पर्यटन का कोई एग्जाम्पल देखिए बताओ कि पर्यटन की वजह से कैसे नुकसान हुआ, क्या हुआ। तो पहले हमने क्या बताया, विकास और पर्यटन के कुछ एग्जाम्पल और कुछ चीजें बता के उनको बताया कि इन वजह से ये कारण है, ये नुकसान है, ये प्रभाव है, ये बताने की कोशिश की है। अब मेन डिमांड है समाधान की, कैसे हम कर सकते हैं, वो है सॉल्यूशन पार्ट इसमें। तो सॉल्यूशन पार्ट पे इस पे एक पेज पूरा जाएगा, सॉल्यूशन क्या क्या हो सकता है। सेकंड पार्ट है इसका सॉल्यूशन पार्ट, सॉल्यूशन लिख सकते हो या मेन ये दे दो कि कैसे हम इसको कर सकते हैं, ये जो है ना इसकी हेडिंग कि कैसे इसको पुनर्स्थापित कर सकते हैं, वापस कैसे सही कर सकते हैं, या इनको जो पर्वतीय पारितंत्र है उसकी बहाली कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं। तो पहला सॉल्यूशन क्या है, पहला तो ये सतत समावेशी विकास है, सतत व समावेशी विकास, ठीक है। इन्वायरमेंट को भी ध्यान रखना है, इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग करना है। दूसरा एक होता है एरिया स्पेसिफिक प्लान होता है, एक एरिया स्पेसिफिक यानी एक क्षेत्र विशेष प्लान, प्लानिंग होती है। क्षेत्र विशेष प्लानिंग का मतलब क्या होता है, उसमें हम क्लाइमेट भी देखते हैं, स्थानीय लोगों की नीड भी देखते हैं, उनके साथ संवाद करते हैं, ये सब सारी चीजें आ जाएगी, है ना। एरिया एक होता है लोकल लोगों का अनुभव, जो लोकल वहाँ के लोग हैं या स्थानीय जो लोग हैं वहाँ के, है ना, स्थानीय लोगों के पास क्या होता है, ट्रेडिशनल नॉलेज होता है, क्योंकि वो वहाँ रहते हैं, उनको सब पता है कैसी चट्टाने हैं, कैसा वहाँ का धरातल है, कैसा पानी की कॉन्सेप्ट है, सारे के सारे। तो स्थानीय लोगों को जो ट्रेडिशनल नॉलेज है, ज्ञान जो है ना, परंपरागत ज्ञान के साथ संवाद तो करो तो सही एक बार, कोई कभी पूछता ही नहीं है उनको, क्योंकि सबसे ज्यादा इंपैक्ट कल को नेगेटिव हुआ तो किन पे होगा, एक तो पर्यटकों पे होता है, दूसरा स्थानीय लोग ही सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं, स्थानीय पारितंत्र, स्थानीय जीव जंतु, स्थानीय लोग, मानव संसाधन, वही तो सबसे ज्यादा इंपैक्ट डालेगा उनपे, है ना, उनकी सारा का सारा मतलब लाइफ लॉस हो सकती है बाद में। तो इसका हो गया। और क्या हो सकता है, एक वो हो गया अपना ईपीए, इन्वायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट नहीं, social assessment, environment impact assessment होता है ना, सोशल क्या, इन्वायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट यानी पर्यावरणीय प्रभाव आकलन, पर्यावरणीय प्रभाव आकलन बताओ कि वो होना चाहिए। आजकल ऐसा कंपलसरी कर दिया कि जो भी योजनाएं बन रही है ना उनका आकलन कर रहे हैं, है ना, ऐसा करके बताया आपने। और क्या हो सकता है, एक है ना पर्यटन कैसा होना चाहिए, पर्यटन थोड़ा नियंत्रित होना चाहिए, प्रबंधित होना चाहिए, है ना। ऐसा नहीं है कि जैसे मैं अंडमान का एग्जांपल दूं, वहां जैसे हमने घूमने गए थे तो अंडमान बहुत ही प्यारा है घूमने के लिए, बहुत ही शानदार है ना। और मतलब फिर जैसे वहां के स्थानीय लोगों से, कुछ अधिकारियों से हमने बात की कि यार ये जब इंडिया का इतना अच्छा पार्ट है तो हमारे लोग जो पर्यटक है वो फिर मालदीव वगैरह या दूसरी जगह क्यों जाते हैं, हमारे इन कॉन्सेप्ट को इनको बढ़ावा देना चाहिए। तो उन्होंने ऐसा बताया कि जैसे जब संसाधन होते हैं, मतलब जैसे वहां सबसे बड़ा चैलेंज है पानी का, पीने के पानी का चैलेंज है वहां पे, वहां पे भी है ना, और साथ में खाने का, सप्लाई चेन का इनका काफी एनर्जी, ऊर्जा का इनका सबका एक, उनके पास एक लिमिट है कि कितने पर्यटक वहां आ सकते हैं। तो जब उनके पास सप्लाई वगैरह अच्छी होती है, सब कुछ ठीक होता है, तो क्या करते हैं, जो हवाई यात्रा है उसकी टिकट सस्ती कर देते हैं। तो जब पर्यटक को ये लगेगा यार मेरा सस्ते में वहां जाना होगा, और जब ये लगा जैसे जिस समय हम लोग वहां घूमने गए थे एक बार, आप मैंने कभी वीडियो साझा किए थे, तो उस समय वहां पे ये संकट था, तो उन्होंने हवाई यात्रा बहुत महंगी कर दी। जैसे यहाँ से जयपुर से वहां की यात्रा अठारह बीस हजार रुपए में कर दी टिकट है ना उन्होंने। तो क्यों पर्यटक कम आएंगे, ताकि वो उनका प्रबंधन हो। तो ये सब प्रबंधन होना चाहिए, ये प्रैक्टिकल नॉलेज में अपना बता रहा हूँ, अनुभव बता रहा हूँ वहां का। अदरवाइज क्या होंगे फिर तो वहां के जो बीच वगैरह है सबको खराब कर देंगे लोग, है ना। तो कभी कभी क्या होता है, कई बार हम गुस्से में आके बोलते हैं कि सरकार, हमारी सरकार कुछ नहीं कर रही है, ऐसा नहीं है, सरकार बहुत कुछ कर रही है, बहुत प्रबंधन कर रही है सरकार। तो ये चीज भी इंपॉर्टेंट है। ऐसे करके आपको बहुत सारे ऐसे कीवर्ड बताने चाहिए, पॉइंट बताने चाहिए थे।
हम बता सकते हैं। और इसमें भी वैश्विक एग्जाम्पल हो या इंडियन एग्जाम्पल हो, कोई दिक्कत नहीं उसे, वो एग्जाम्पल देके बतानी चाहिए। लास्ट में निष्कर्ष पॉजिटिव लिखना है, थोड़ा चेतावनी वाला लिखना है कि हमें अपने पर्वतीय पारितंत्र को यदि बचाना है, आने वाले वक्त में हमारे देश के जो पर्वतीय क्षेत्र है वहाँ के लोग हैं वो भी देश की जीडीपी में बड़ा योगदान दें, तो डेवलपमेंट तो करना है, नो डाउट है ना, डेवलपमेंट तो रोक नहीं सकते हम, लेकिन डेवलपमेंट कैसा होना चाहिए, सस्टेन डेवलपमेंट होना चाहिए। या आ, हमें ये भी देखना होगा डेवलपमेंट के साथ जो आपदा प्रबंधन है उसको पहले आंकलन करना पड़ेगा कि क्या दिक्कत आ सकती है, है ना। आजकल जैसे कुछ ऐसी चीजें की जा रही है कि विद्वान ने सुझाया कि हो सकता है सुरंग के रास्ते हम ऐसा करें, हम फालतू में ज्यादा नहीं छेड़े पर्वतीय पारितंत्र को, हम सुरंग के रास्ते से ऐसा कर सकते हैं, उससे ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। हो सकता है, मैं मुझे नहीं पता इस बारे में, लेकिन जब आजकल पहाड़ों के बीच में सुरंग निकाली जा रही है तो कुछ विद्वान तो कहते हैं कि ये भी बहुत ज्यादा नुकसान कर सकते हैं, लेकिन कुछ इंजीनियर वगैरह कहते हैं नहीं इससे ज्यादा नुकसान नहीं होता, मतलब एक आप कह सकते हो एक बड़े बोरे में सुई का सुई चुभो रहे हो तो उससे ज्यादा इंपैक्ट नहीं आएगा, है ना। ऐसे करके थिंकिंग करके आप लिख सकते हो निष्कर्ष को। अभी बताओ कितना आसान था। इसका मतलब सबसे पहले जिनको टफ लग रहा है ना वो क्वेश्चन को तोड़ना सीखे। तोड़ना सीखने का मतलब कीवर्ड को फाइंडिंग करना सीखे, मुझे लिखना क्या है और किस पर लिखना है, इस चीज को थोड़ा ज्यादा सोचे ना। तो जैसे इसमें क्या है, इसमें भी जैसे मैंने रिपोर्ट से नहीं लिखा, मैंने हाल ही में जैसे हाल ही में जो केरल के वायनाड में जो चोरल पर्वत वहां का है, देखो क्वेश्चन पर्वत का था, अभी हाल ही घटना है, और वहां भूस्खलन से क्या हुआ, सैकड़ों लोग वहां पे दुर्घटना के शिकार हुए हैं। और इस घटना ने फिर से हमें पर्वत पारितंत्र की संवेदनशीलता के मुद्दों को बहस में ला दिया है। थोड़ा सा मैंने करंट लिखना पसंद किया और यहाँ इंट्रो थोड़ा बड़ा हो गया इस चक्कर में कि अपनी जो थिंकिंग है वो लिख रहा था, और चूंकि ढाई सौ वर्ड में मैंने पहले कहा कि दो लाइन एक्स्ट्रा, एक लाइन एक्स्ट्रा हो जाएगी इंट्रो में, तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। बाकी इंट्रो शॉर्ट ही रखना है, इंट्रो ज्यादा बड़ा नहीं करना है, ठीक है। आगे डिमांड क्या है, जो पहले डिमांड है कि भाई क्या हो रहा है, क्यों उसको नुकसान और प्रभाव इसके हैं। तो पहले हमने एग्जाम्पल दिया किसका, माधव गाडगिल और कस्तूरी रंगन कमेटी का एग्जाम्पल दिया, और उन्होंने पश्चिमी घाट को लेकर पहले चेतावनी दी थी कि यहाँ पे जो अवैध खनन है, आवास है, इनको रोका जाए। ये एक बनाए तो हाल ही में जो घटना घटी है पर्वतीय पारितंत्र के कारण, तो डेवलपमेंट और उसके नुकसान आप कह सकते हो। तो आज पश्चिमी घाट में भूस्खलन की घटनाएं अवैध खनन व पर्वतों को नुकसान पहुंचाने से हो रही है, उसके क्या कारण है और क्या उसके प्रभाव है, पहले हमने वो बता दिए। इसके अलावा हिमालय पारितंत्र, हमने टिहरी जैसे बड़े बांध बनाए हैं, चारधाम महामार्ग की योजना बनाई है। ये एक तरफ सही है डेवलपमेंट के लिए, सही मैं बार बार बोल रहा हूँ, लेकिन समस्या ये है कि हम डेवलपमेंट करें तो, तो बहुत सारी चीजों का आकलन करें पहले ही, है ना। पर्वतीय पारितंत्र की एक समस्थिति की होती है कि वो कैसे उन चट्टानों को आपस में बांधे रखता है, और यदि हमारा डेवलपमेंट ऐसा नहीं होगा जो हम पारितंत्र को नुकसान पहुंचाएंगे तो फिर उसके इम्पेक्ट तो आने वाले हैं। जैसे वहां पे ये बहुत गड़बड़ होता है कि जो विस्फोट करके रास्ते निकालते हैं ना, सुरंगें बनाते हैं विस्फोट करके, या जो रास्ते बनाते हैं विस्फोट, या वहां पे भी अवैध खनन होता है विस्फोट करके, वो बहुत बेकार होता है, वो तो पारितंत्र को हिला देता है, वहां भूस्खलन की घटनाएं बहुत ज्यादा बढ़ सकती है उससे, है ना। तो डेवलपमेंट थोड़ा देखना पड़ेगा कैसे करना है। उत्तराखंड दो धौली वाला घटना घटी थी, वो एग्जाम्पल आ गया। पर्यटकों को भी ये देखना होगा, जैसे हिमालय में जाते हैं वो कचरा फैलाते हैं वहां पे, एवरेस्ट बेस में ये चर्चा में रहा था कि वहां तो बहुत ज्यादा कचरा फैल रहा है, डंपिंग यार्ड बन रहा है एवरेस्ट, वही एक आई थी रिपोर्ट है ना।
और पर्यटकों का भी देखना होगा कि कैसे उनका संबंध है उनके साथ में। वनों का विनाश कई जगह किया जा रहा है, ठीक है, वनों को काटा जा रहा है, इसको कैसे बहाली कर सकते हैं? तो पहले तो पर्यावरण प्रभाव आंकलन, जो इंपॉर्टेंट चीज है उनको ऊपर रख लो कि किसी भी योजना क्रियान्वयन से पहले क्या करेंगे, हम उनका आंकलन करेंगे कि इसके करने से क्या इंपैक्ट हो सकता है इन्वायरमेंट पर, इन्वायरमेंट को भी स्टेक होल्डर मानो, ठीक है। इसके अलावा पर्यावरण विशेषज्ञों व समितियों की सिफारिशों को व्यवहार में लाना पड़ेगा, जैसे माधव गाडगिल और इनकी अभी याद आ रही है, सबको याद आ रही है कि उन्होंने पहले बोला था पर्यावरण अनुकूल पर्यटन, इको टूरिज्म को बढ़ावा देना है, ज्यादा छेड़छाड़ मत करो, ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर मत बनाओ। जैसे अभी हम लोग आदि गिलास उधर गए थे घूमने ना, तो वहां पे जैसे पर्यटक बढ़ रहे हैं वहां पे ना, तो जैसे वहां पे जो रास्ते बने अभी भी वो रास्ते हैं थोड़े से पहाड़ों वाले रास्ते हैं ज्यादा, मतलब अभी तो सुनने में आ रहा है वहां पे भी महामार्ग बन रहे हैं वहां पे, तो हो सकता है इम्पेक्ट आए, लेकिन जैसे नॉर्मली जो पहले से बने हैं पहाड़ों में रास्ते उनको ज्यादा छेड़छाड़ मत करो। और जो आवास इंफ्रास्ट्रक्चर है वहां पे भी, उसमें भी क्या है, वहां के जो होम स्टे होते हैं, जो लोकल लोगों के घर बने हुए हैं, जैसे पत्थरों के, घास फूस के जैसे बने हुए हैं, उनका भी अनुभव लेना जरूरी है यार। कोई जैसे आप कहीं भी घूमने जाते हो, आप लोग जैसे हमारे राजस्थान में आते हो तो राजस्थान में चलो आजकल इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, यहाँ पे पहाड़ है नहीं, लेकिन पहाड़ों की हम बात कर रहे हैं, जैसे आदि गिलास बहुत ऊंचाई पे थे वहां पे, तो वहां जैसे हम लोगों ने होम स्टे किया था तो लोकल जो चीजों से बनाया था, पत्थरों से वो जो बनाते हैं ना, ज्यादा आधुनिक जो इंफ्रास्ट्रक्चर ऊंची ऊंची बिल्डिंग है वो नहीं बनाई गई थी, है ना। तो कहने का क्या मतलब है, इको टूरिज्म को बढ़ावा दो, जैसा वहां का पारितंत्र उसके हिसाब से टूरिज्म को बढ़ावा दो, ठीक है। विकास के साथ साथ हमें ये देखना होगा आपदा प्रबंधन जरूर करें कि कई बार हम हाईवे बनाते हैं तो जैसे कोई ऊपर से झरना बह रहा है, नाला आ रहा है, तो उसका ध्यान ही नहीं दिया, वो हाईवे से होकर गुजरा है, एक समय के बाद वो हाईवे को तोड़ देगा। तो ये देखना चाहिए कि हाईवे का पानी कैसे उस हाईवे के नीचे कोई बड़े पाइप लगा के वो आराम से अपना झरना बहता रहे, डिस्टर्ब ही नहीं करे, है ना। तो ऐसा ऐसा एग्जाम्पल देके बता सकते हो। प्रकृति और पर्यावरण को भी मानव के समान लीगल राइट, आजकल उत्तराखंड वाले, न्यूजीलैंड का एग्जाम्पल था, ये भी अच्छा देख के बताओ उसको ना। सतत समावेशी विकास तो सबसे इंपॉर्टेंट है, ये काफी बता दिया। देखो यहाँ नौ पॉइंट आ गए मेरे इसमें, क्योंकि मेरे पास इस पे ज्यादा था, विविधता बहुत सारी थी, है ना। तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा लिखा गया था क्योंकि दो तीन पेज हो गए इसमें, तीन पेज अच्छे से लिखे जाते हैं, ठीक है। अनुकूल विकास, विकल्प संवाद, स्थानीय लोगों से वहां पे पर्यटकों का स्वयं की जिम्मेदारी भी जन जागरूकता करके। अतः कहा जा सकता है कि पर्वतीय तंत्र को भी विकास का एक अहम हिस्सा मानकर सतत व समावेशी विकास पर विशेष जोर देकर इन समस्याओं को दूर किया जा सकता है ना। भूमि और जल संसाधनों प्रभावी प्रबंधन, ठीक है, इजी है, ज्यादा टफ नहीं है। तो भूमि व जल संसाधनों का प्रभावी प्रबंधन, ठीक है, इनका करना है प्रभावी प्रबंधन। मानवीय विपत्तियों को प्रबल रूप से कम कर सकता है। मानवीय विपत्तियां कौन सी हो सकती है, प्रबल रूप से कम कर देगा, स्पष्ट कीजिए। तो पहले तो ये देखना है भूमि और जल संसाधन के बारे में लिखना है, भूमि एंड जल संसाधन, इनका क्या कर दिया हमने, प्रभावी प्रबंधन नहीं किया। मान लो इन दोनों का हमने प्रभावी प्रबंधन नहीं किया तो कौन सी विपत्तियां आई है, कौन सी आपदाएं हमारी आई है। जैसे भूमि का हमने सही प्रबंध नहीं किया तो क्या हुआ, मरुस्थलीकरण हो रहा है, और क्या हो रहा है, खाद्यान्न संकट हो रहा है। और क्या हो रहा है, प्रदूषण, भूमि प्रदूषण बढ़ रहा है। भूमि प्रदूषण के साथ में बहुत सारे जल प्रदूषण सब जुड़ जाएंगे, वायु प्रदूषण से लेकर ये हो रहा है। शहरी बाढ़ आ रही है, जल का सही उपयोग नहीं किया तो शहरी बाढ़ आ रही है। और क्या हो रहा है, बंजर भूमि का विस्तार हो रहा है। बहुत सारी चीजें आ रही है। दोनों को अलग अलग लिखना या साथ लिखना, दोनों आपकी मर्जी है। चाहो तो भूमि और जल संसाधनों का हमने सही प्रबंधन नहीं किया तो उसके क्या इंपैक्ट देखने को मिल रहे हैं, शॉर्ट में बताना है इनको, बड़ा नहीं करना है इसको। तो एक तो ये पार्ट आ गया। इंट्रो में तो वही करना है, इंट्रो में क्या करना है, वही कोई रिपोर्ट के अनुसार है ना, या कोई आप बता सकते हो, इंट्रो में तो वही डालना है, रिपोर्ट के हिसाब से डालना है। और बॉडी पार्ट में पहला पार्ट ये है कि इनका हमने क्या किया, प्रभावी प्रबंधन नहीं किया तो इसकी वजह से ये प्रभाव हमें दिख रहे हैं, नेगेटिव विविधताएं देखने को मिल रही है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, इनका प्रबंधन करना है। सेकंड पार्ट बॉडी पार्ट का सेकंड पार्ट क्या है, हमें जल और भूमि का क्या करना है, प्रबंधन करना है। और प्रबंधन कर देंगे जैसे ही, अब प्रबंधन क्या करेंगे, उसके प्रभाव क्या होंगे, सही प्रभाव होंगे। इनका प्रबंधन कर दो दोनों का। जल का है जैसे मान लो, तो जल का प्रबंधन, जल संरक्षण सब आ जाएगा। और भूमि का प्रबंधन का मतलब है वनों का विस्तार हो गया है ना, भूमि उपयोग को भी पर्यावरण के हिसाब से करना है। तो सारे ये जो समस्या आ रही थी वो कम हो जाएगी। दो इसके पार्ट हैं, एक, एक हमने नहीं किया तो समस्या थी, एक हम कर देते हैं तो क्या इसका समाधान हो सकता है। दो पार्ट इसके क्वेश्चन के मेन पार्ट है, समझ गए इस बात को, इसी दिशा में लिखा होगा आप लोगों ने, ना। और इसमें दोनों अलग अलग लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। कई बच्चों ने ऐसा किया होगा कि पहले हमने भूमि को लिया, उसके क्या रीजन, फायदे दोनों एक साथ बताए, जल के लिए बताया, या दोनों को एक साथ भी रख सकते हैं। डेढ़ सौ वर्ड वाले दोनों को एक साथ रखना थोड़ा सा ज्यादा स्मार्टनेस होता, बट ये मिक्स लिखना पड़ता उसको ना, दोनों को साथ ही रखना पड़ता, दोनों के साथ ही कॉन्सिक्वेंस लिखने पड़ते, दोनों के साथ ही समाधान बताने पड़ते, ऐसे करके इसको हम लिख सकते थे। आप लोगों ने कैसा लिखा है? हाँ, कृषि वगैरह सब आ जाएगा, मृदा निम्नीकरण सब आ जाएगा। वो क्या आवाज नहीं आ रही है? जैसे किरण शर्मा आपने लिखा आवाज नहीं आ रही है, मेरे हिसाब से तो सबको सही है। आप बताओ बच्चों, आवाज नहीं आ रही है? मेरे हिसाब से मेरा सेटअप सही है, आवाज का कोई इशू नहीं होना चाहिए। इंटीग्रेटेड लिखा है, ठीक है, आवाज आ रही है, आवाज क्लियर है। तो जिनकी आवाज नहीं आ रही वो थोड़ा अपना नेटवर्क देख लें, क्योंकि मैंने तो इन पे इतना काम कर चुका हूँ <laughs> कि अब मैं टेक्नोलॉजी में फंसने वाला नहीं हूँ। हर दिन सुधार किया है मैंने अपने आप में, है ना। आज आपको दिख रहा होगा, देखो लाइटिंग भी सही दिख रही होगी, बहुत ही इसमें भी नया स्टूडियो नया किया गया पूरा, है ना, बहुत ज्यादा टेक्नोलॉजी पे खर्चा किया गया इसमें। तो देख लो आप थोड़ा सा नेटवर्क जिनका नहीं आ रहा है। मुझे प्राउड है कि यार मैं खेत में बैठ के एक ऐसा डिजिटल स्टूडियो बना पाया। जब इनको देखता हूँ, पिछले चार पांच दिनों में जो समस्या आई थी उनको हमने सही किया है, तो सब ठीक है।
हाँ बहुत अच्छे एग्जाम्पल है, हर जगह बच्चों ने क्या किया, अलग अलग एग्जाम्पल दिए हैं। जैसे विकास आपने एग्जाम्पल दिया, सघन कृषि के बजाय मोटे अनाज वगैरह, फुहारा बूंद बूंद सिंचाई वगैरह, सब ये सब आएंगे। इसमें बहुत ज्यादा अपॉर्चुनिटी है। मैंने भी इसको कैसे किया, अलग अलग ही किया है मैंने भी, मुझे लगा फंस जाऊंगा ज्यादा फालतू में इधर उधर करूंगा तो अलग अलग लेके किया है। ठीक है, इसको देखो आराम से। तो अब की बार मेरी रिपोर्ट आ गई <laughs> ठीक है, पहले रिपोर्ट गायब थी, अब की बार सीधा रिपोर्ट पे आएगी आईपीसीसी के अनुसार। देखो ऐसा हिंदी में लिख दिया आईपीसीसी, फिर ब्रैकेट में आईपीसीसी कि छठवीं जो आंकलन रिपोर्ट है उसमें क्या बताया गया है कि मानव द्वारा भूमि व जल के संसाधनों के सही उपयोग नहीं करने के कारण जलवायु परिवर्तन के दुष्परिणाम सामने आ रहे हैं। देखो आराम से दोनों को कॉन्सेप्ट लेके लिख दिया, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा इंट्रो लग रहा है। ठीक है, आगे फिर क्या है, भूमि संसाधन को कैसे हमने नुकसान पहुंचाया, उसके क्या मतलब हुआ, क्या इसको प्रबंधन कर सकते हैं, साथ साथ ही लिख देते हैं। तो ये भी अच्छी कॉन्सेप्ट है कि भूमि संसाधन को लेते हैं पहले, तो भूमि संसाधन का शरण और उसके कारण और प्रभाव इसके एक साथ लिख दिए, और इसका प्रभावी प्रबंधन कैसे कर सकते हैं और आपदाएं कैसे कम हो सकती है, ये भी एक अच्छी कॉन्सेप्ट है। इसको मैंने बहुत इंटीग्रेटेड किया है, देखना आप इसको देखोगे तो जैसे सबसे पहला क्या है, बढ़ती जनसंख्या। अब बढ़ती जनसंख्या के कारण क्या हुआ, यहाँ पे आप देखोगे सबसे पहले लिखा है बढ़ती जनसंख्या, कारण क्या है, यही तो सारा <laughs> झोल है, बढ़ती जनसंख्या का ही तो झोल है, यही तो सारे डिमांड कर रही है, तो इसको प्रबंधन करना होगा, आगे नियोजन कर देंगे, है ना, दोनों एक साथ साथ आ जाएंगे। तो भूमि पर दबाव, तो भूमि दबाव क्या होगा, नगरीकरण के कारण है, इससे क्या हो रहा है, शहरी वेटलैंड को नुकसान हो रहा है, शहरी बाढ़ आ रही है, ये हो गया। औद्योगिकरण से सीओ टू, वैश्विक तापन, जीवाश्म ईंधन सब लिख देते हैं, और हरित क्रांति के कारण मृदा क्षरण, खाद्य संकट सब आ जाएगा, एक साथ ही लिख दो सब चीजें, है ना, खाद्य संकट लिख दो यहाँ पे, तो खाद्यान्न संकट, हरित क्रांति सब आ गया। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, जनसंख्या नियोजन करेंगे, शहरी प्लानिंग करेंगे, स्मार्ट सिटी एग्जाम्पल लिख दिया, वर्टिकल कृषि करेंगे, वर्टिकल आवास बनाएंगे और भूमि पर दबाव कम करेंगे। तो ये हमने क्या किया, भूमि का प्रबंधन, कितना प्यारा प्रबंधन किया है, देखो क्वेश्चन का प्रबंधन किया है मैंने। तो कभी कभी क्या होता है, ये शैली सबसे अच्छी मानी जाती है, है ना, डेढ़ सौ वर्ड में ये शैली सबसे अच्छी मानी जाती है। आप देखना किसी भी टॉपर का आंसर इस शैली में लिखेगा वो, डेढ़ सौ वर्ड में कितने आइडिया एक साथ डाल देगा वो, ठीक है। तो ये आइडिया हमने डाले कि इतने आइडिया एक साथ इंटीग्रेटेड हो गए। यही मैं जब बोलता हूँ कि आपको आंसर लिखना चाहिए इंटीग्रेटेड रूप से, केवल पॉइंट को खुला मत छोड़ो, पॉइंट के साथ कुछ एग्जाम्पल भी ऐड करो या उसके इंटीग्रेटेड वाले पार्ट को भी लिखो, तो ये पहला पार्ट होता है वो, ठीक है। जैसे पहाड़ी पारितंत्र अभी क्वेश्चन करके आए, माइंड में वो चीजें चल रही थी, पहाड़ी पारितंत्र की जो लैंड है, जो वाटर है, उसको कैसे यूज करेंगे, उसका विनाश हमने कर दिया, सड़क बांध सुरंग ये बना दी, उसके परिणाम क्या हो गए, भूस्खलन बाढ़ आ गई, है ना, आपदा ही ना साथ में आ गई सब कुछ, एक तरफ कारण प्रभाव एक साथ आ गए, दूसरी तरफ सॉल्यूशन क्या है, प्रकृति को भी है ना मानव का दर्जा दें, प्रकृति को भी एक स्टेक होल्डर मान के चले, उसको भी एक लीगल राइट हमने दिए हैं, सतत व समावेशी विकास को ध्यान रखना है, ठीक है। आगे ये तो भूमि संबंधी आ रहा है। शहरों में क्या है, जैसे हमने कंक्रीट के जंगल बना दिए क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिए हैं, तो वहां पे तापमान वगैरह ये हो गया, ग्रीन कॉरिडोर को हमने नुकसान पहुंचा दिया, तो शहरों में क्या करना है, शहरों में वर्टिकल जो वन है ग्रीन कॉरिडोर हमें बनाने हैं। तो भूमि के तीन चार पांच बातें एक साथ आ गई, फिर अब जल वाली बातें आनी चाहिए। जल में हमने क्या किया, जल संसाधनों का हमने शरण किया है, कारण है क्या है, कृषि और उद्योग में हमने जल का मांग देखी है बहुत ज्यादा, भूमि के जल का संकट वहां पे बढ़ गया, चाहे हरित क्रांति प्रदेश हो या ऐसी इंडस्ट्री वाले एरिया, महाराष्ट्र के अंदर कैसे स्टडी आती है कि वहां पर जो ड्रिंक्स एक कंपनी है जो ड्रिंक कोका कोला बनाती है सब, उन्होंने पानी का इतना ज्यादा भूमिगत निकाल लिया, क्योंकि आप जानते हो जो पेय पदार्थ होते हैं उनमें बहुत ज्यादा पानी का यूज होता है, तो वहां के लोकल जो लोग हैं उनके लिए एक जल संकट आ गया है। तो ये हम लिख सकते हैं ऐसी चीजों को, है ना, एग्जाम्पल के रूप में। कृषि व खाद्यान्न संकट सूखा, ये लिख दिया। प्राकृतिक तालाबों को हमने कितना दूषित कर दिया, तो इनका समाधान क्या है? समाधान ये है कि शुष्क कृषि करेंगे, कम जल उपयोग करेंगे, बूंद बूंद बढ़ावा देंगे और वर्षा जल का संरक्षण करेंगे। जैसे मैं अपने खेत की बात करूं तो हमने सारा रेन वाटर हार्वेस्टिंग कर रखा है यहाँ पे, है ना। बट समस्या क्या आती है, क्षमता नहीं होती, करे तो कैसे करें, एक नॉलेज इन्फॉर्मेशन नहीं होता है। तो सरकार हाल ही में जो प्रधानमंत्री जल सिंचाई योजना लेकर आई थी ना, दो, 2014 की बात से, है ना, तो इसके अंदर बूंद बूंद सिंचाई को बढ़ावा दिया जा रहा है। यानी अभी हमारे खेतों में आप फुहारे देखोगे ना, आपकी तरह नहरों से नहीं होता, जैसे यू-, यूपी बिहार में पानी बहुत है तो वहां नहरें दोहरों से सिंचाई होती है। हमारे यहाँ ट्रेडिशनल रूप से 20 साल से ही है ना फुहारों से सिंचाई होती है। अभी तो हमारे खेतों में फुहारे भी नहीं है, कभी आप वीडियो में देखना फुहारे से भी छोटे हैं वो, कौन से बोलते हैं, मिनी फुहारा बोलते हैं उसको। और जो है ना आजकल बूंद बूंद से हम सब्जियां कर रहे हैं, बूंद बूंद टपका रहे हैं। और एक पॉन्ड बना रखा है, आपने देखा होगा, ये क्यों बना रहे हैं, रेन वाटर हार्वेस्टिंग। सरकार इसमें मदद करती है, सब्सिडी देती है सरकार, तभी ये पॉन्ड बन पाता है, क्योंकि इसका खर्चा 2-3 लाख रुपए का आता है, कुछ सरकार मदद करती है लाख रुपए, है ना, ऐसे करके। और जितनी छत और टिन शेड हमारे खेत में दिख रहे हैं, जहां पे मैं अभी खड़ा हूँ, सारे के सारा जो पानी की एक बूंद भी आती है ना, सीधा वो तालाब में जाती है। हमने इतना अच्छा कर रखा है। राजस्थान में ट्रेडिशनल रूप से भी आपने देखा होगा पानी मतलब समस्या रहती है, तो पानी हम लोगों ने बचाना सीख लिया है। थोड़ा हम डेजर्ट में जाएंगे तो वहां हर घरों में क्या होता है, कुंड बना होता है पानी का, जो वर्षा का जल आता है छतों से, वो सारा का सारा उसने एक हौद बना रखा है, सब लोगों ने बना रखा है वो, है ना। तो कई एनजीओ आते हैं, जैसे यहाँ पे बजाज फाउंडेशन चल रहा है, वो जल बचाने के लिए लोगों के घरों में कुंड बना रहा है, लोगों को लगभग सब्सिडी दे रहा है वो। तो ऐसे करके एनजीओ की भूमिका होती है, सरकार की भूमिका होती है, स्थानीय लोगों की भूमिका होती है, फिर नॉलेज की बात आती है। तो ऐसा हमने कर लिया। तो प्राकृतिक जल संरक्षण हमने कर लिया, एसडीजी लक्ष्य 6 उसमें जल की इनकी बात कर रहा है, वो लिख दिया हमने, ठीक है। तो सॉल्यूशन पार्ट ये दोनों एक साथ आ गई, ये मुझे अच्छा लगा, इसमें मैं 6 नंबर दूंगा, इसमें सब कुछ है, इंटीग्रेट कर दिया हमने। ये शैली विकसित होनी चाहिए आंसर राइटिंग की, 150 वर्ड वाले में 250 में सब में ये होनी चाहिए। लास्ट में हम कह सकते हैं, कहा जा सकता है यदि 2030 तक हमें अपने जो एसडीजी लक्ष्य जितने भी है, एसडीजी लक्ष्य एक भंडार है, है ना। आज वाले में एसडीजी लक्ष्य बहुत आए हैं क्योंकि क्वेश्चन की डिमांड ही ऐसी थी, जहां पे रिपोर्ट्स आए, एसडीजी लक्ष्य आए हैं, है ना, उनकी जहां डिमांड होगी, जैसी डिमांड होगी उसको हम सप्लाई करेंगे, तभी अच्छे मार्क्स लाएंगे। तो अतः कहा जा सकता है कि 2030 तक यदि हमें सतत व समावेशी विकास लक्ष्यों को प्राप्त करना है तो भूमि व जल संसाधनों का समुचित प्रबंधन वक्त की मांग है। ऐसा लिखो ना, कहाँ हड़प्पा सभ्यता सिंधु सभ्यता लिखोगे, ऐसा लिखो, <laughs> ठीक है, ये हो जाएगा मेरे हिसाब से। बिल्कुल ऐसा क्वेश्चन 2 या 3 बार UPSC एग्जाम में आ चुका है, ऐसे क्वेश्चन ही आने हैं, प्रैक्टिकल वाले क्वेश्चन ही आने हैं ज्यादा से ज्यादा जो इफेक्ट डालते हैं, ठीक है। तो भारत के प्रमुख नगर बाढ़ दशाओं से अधिक असुरक्षित होते जा रहे हैं, ठीक है। जैसे अभी दिल्ली का केस, ये सारे केस आ सकते हैं, आप चाहो तो इंट्रो में डाल सकते हो, अभी दिल्ली जो घटना है वो बिल्कुल डाल सकते हो इंट्रो में कि रिसेंटली ऐसा हुआ कि मतलब बाढ़ के कारण, बाढ़ नहीं तो मतलब सड़कें जाम सब, ये शहरी बाढ़ की एग्जाम्पल है, कोई दिक्कत नहीं उसमें, ये बता सकते हो। इंट्रो में आप कैसा भी डाल सकते हो, इंट्रो में पहले वाले एग्जाम्पल भी दे सकते हो, जो चेन्नई वाला एग्जाम्पल है वो भी दे सकते हो, मुंबई का एग्जाम्पल दे सकते हो, ठीक है, ऐसे करके आप बता सकते हो, मुंबई का एग्जाम्पल दे दो। तो इंट्रो इसका करंट घटना से जोड़ते हुए बताओ, हाल ही की जो घटना है उसके साथ जोड़ते हुए बताओ। अब क्या है, भारत के प्रमुख नगर बाढ़ दशाओं से अधिक असुरक्षित है। अब क्यों है भाई, मेन डिमांड ये है, बॉडी की डिमांड है, क्यों ऐसा क्यों है, क्या कारण है कि जो हमारे जो प्रमुख शहर है, नगर है, वो बाढ़ के शिकार हो रहे हैं, बाढ़ की दिशाओं से शहरी बाढ़ के शिकार हो रहे हैं। विवेचना करनी है यानी थोड़ा सा पॉजिटिव नेगेटिव, और विवेचना में ऐसा कह सकते हो अपनी तरफ से कुछ समाधान, ठीक है। ऐसा क्यों है ना, पहला हम लिख सकते हैं, एक तो ये हो सकता है आधारभूत ढांचा। शहरों का आधारभूत ढांचा कैसा है, कमजोर है भाई, सही से मतलब प्लानिंग जो होनी चाहिए थी वो नहीं है, उसी कारण आज सब कुछ हो रहा है, ठीक है। दूसरा, उसकी अवस्थिति कहाँ पे है, अवस्थिति का भी बहुत फर्क पड़ता है। जैसे मुंबई की जो लोकेशन तटीय है ना, तो दक्षिण पश्चिम मानसून जो है इसके कारण क्या हो रहा है, अधिक वर्षा यहाँ पे उनको प्राप्त होती है, तो तटीय लोकेशन है। साथ में एक तटीय लोकेशन में आप गुरुग्राम का भी एग्जाम्पल दे सकते हो। गुरुग्राम में क्या है, उसकी बसावट ऐसी है जैसे चारों तरफ से, जैसे एक तरफ अरावली है, पहाड़ियां हैं वहां पे है ना, तो गुरुग्राम जैसे यहाँ बसा हुआ है तो ढाल इस तरफ है, मेन शहर की तरफ ढाल है, तो यहाँ बहुत ही जल्दी पानी भर जाता है। आपने देखा होगा गुरुग्राम में चौबीस चौबीस घंटे का सड़क के ऊपर जाम लग जाता है। ये स्थिति आपने गुरुग्राम में एग्जाम्पल देके बताया, क्योंकि हमारी IT city भी है गुरुग्राम, इंपॉर्टेंट है, हब है काफी चीजों का ना, बिजनेस हब भी कह सकते हो। तो यदि ये जाम हो गया तो आप सोच सकते हो जो इन्वेस्टर है उनका क्या इंपैक्ट पड़ेगा इस देश के ऊपर, ये बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। लोकेशन हो गया। तीसरी क्या है, जो प्राकृतिक वेटलैंड है उसके साथ छेड़छाड़, प्राकृतिक वेटलैंड है, तालाब है, उसको छेड़छाड़ और उसको नष्ट कर दिया। एग्जाम्पल चेन्नई का एग्जाम्पल, उसमें क्या सूखा और बाढ़ के एग्जाम्पल हो गए। इसके अलावा जो नदियां हैं, शहरी जो नदियां हैं, उनका कैचमेंट पर हमने क्या कर लिया, अतिक्रमण। एग्जाम्पल झेलम श्रीनगर एग्जाम्पल दे दो, मुस्सी हैदराबाद एग्जाम्पल दे दो, ऐसे एग्जाम्पल निकल के आ रहे हैं ना। कितने रीजन बता रहा हूं मैं, आधारभूत ढांचा, अवस्थिति, फलाना ढिकड़ा, एक है सस्टेन डेवलपमेंट का अभाव, वो एग्जाम्पल दे दिया। कितनी डाइवर्सिटी अपने पास है, एक इंडिया का मैप बनाओ, ठीक है। तो समाधान पक्ष की बात करते हैं कि क्या इनका समाधान हो सकता है शहरों का। अब शहरों का बहुत अच्छा समाधान है, जो आपने कारण बताई उसके इर्द गिर्द इसके समाधान बताओ। जैसे पहला जो प्लानिंग की समस्या थी तो वहां पर आ जाएगी स्मार्ट सिटी, है ना। स्मार्ट सिटी का एग्जाम्पल बता दो, स्मार्ट शहर जो बनाए जा रहे हैं, स्मार्ट शहर, स्मार्ट शहर और स्मार्ट प्लानिंग, अर्बन जो रूप मिशन है एक, है ना, कौन सा मिशन है वो मिशन बता दो। दूसरा जो प्राकृतिक वेटलैंड वगैरह है ना, उनको जो नुकसान पहुंच रहा है, तो इसका वेटलैंड का जो कानून बना हुआ है 2010 कौन सा बना हुआ है, वेटलैंड के अंदर सुरक्षा के लिए बहुत सारे हैं। पर्यावरण का जो कानून बना हुआ है 1986, वो बता दिया आपने। इसके अलावा शहरी बाढ़ है तो स्पंज सिटी का एग्जाम्पल जरूर आना चाहिए। अब स्पंज सिटी, स्पंज सिटी में किसका एग्जाम्पल दे सकते हो, चीन ने ऐसा किया है, चीन ने ऐसा किया है। एक जापान का एग्जाम्पल कौन सा है, जो वहां का जो अफवाह तंत्र है या शहरी जो अफवाह तंत्र है ना, उसको सही करने में जापान ने क्या किया, बहुत सारी सुरंगें, सुरंगें बनाई है, बहुत इफेक्टिव किया उन्होंने आपदा प्रबंधन। ऐसे करके क्या आपने जापान का एग्जाम्पल दिया, स्पंज सिटी का दिया, वेटलैंड का दिया, नए नए इनोवेशन और क्या आ सकते हैं जो कारण थे, है ना, वहां पे आ सकता है। एक यानी जो जितनी भी बॉडीज है, सबसे ज्यादा समस्या शहरों में क्या आ रही है, जैसे जो एमसीडी है या नगर निगम है वो अपना काम नहीं कर रहे हैं, सड़क वाले अपना काम नहीं कर रहे हैं, संचार वाले अपना काम नहीं कर रहे हैं, यानी कलेक्टिव एफर्ट नहीं लग रहा है। सबसे बड़ा एक चैलेंज ये भी देखने को मिल रहा है, जैसे सारे के सारे जो डिपार्टमेंट है, सिस्टम है, वो अपनी भूमिका ईमानदारी से निभाए तो ऐसी समस्या नहीं आएगी। जैसे अभी अपनी दिल्ली की जो घटना घटी है, अब वहां पे कितने लूप होल साफ साफ देखे जा रहे हैं सिस्टम में, सारा का सारा सिस्टम का लूप होल है, है ना।
तो ऐसा कर सकते हैं। समाधान में मुंबई ने ऐसा किया था, मुंबई ने ऐसा किया था, जैसे न्यूज़पेपर में पढ़ रहे थे वहां पे उन्होंने ऐसा किया कि एक ऐसा ऐप बनाया, टेक्नोलॉजी बनाई है ना। अब जैसे आपके एरिया में ऐसी घटना घट रही है तो आप उस ऐप पे फोटो लेके जियो टैगिंग करके तुरंत उनको आप सूचना कर सकते हो। या उन्होंने ऐसा भी उसमें किया था, रियल टाइम निगरानी के लिए ऐसा किया था, मतलब जो भी कर सकते थे सीसीटीवी कैमरों के माध्यम से, जीपीएस के माध्यम से, लोगों के मोबाइल ऐप्स के माध्यम से, कि जहां पे वाटर लॉगिंग की समस्या आ रही है तुरंत लोग उसमें घटना देते हैं तो वो तुरंत ध्यान रखते हैं। उन्होंने ट्विटर का भी सहारा लिया था, ट्विटर का भी सहारा लिया कि लोग ज्यादा ज्यादा शिकायत करें तुरंत उसको पकड़ के सूचना भेज के अपनी टीम भेज रहे हैं वो। तो ये इफेक्टिव मैनेजमेंट हो सकता है भाई। ऐसा करके आपको इनोवेशन लाने है अपने आंसर में से, घिस्सा पिटा आंसर नहीं लिखना है, ठीक है। कैसे देखते हैं, मॉडल आंसर की तरफ जाते हैं। थोड़ा ये ढाई सौ वर्ड का था ना क्वेश्चन, हाँ ढाई सौ वर्ड का था या डेढ़ सौ वर्ड में भी लिखा तो कोई बात नहीं आपने, ठीक है। जैसे इसमें मैंने रिपोर्ट डाली है कि ऊर्जा पर्यावरण और जल परिषद अपनी सी डब्ल्यू डब्ल्यू के द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट में बताया गया था कि जैसे आजकल चरम जलवायु की जो घटनाएं बढ़ रही है और उसमें क्या हो रहा है, वर्षा और शहरी आधारभूत ढांचे के कमजोर होने के कारण ऐसी घटनाएं ज्यादा बढ़ रही है। आप चाहो तो करंट एक हैपनिंग वाला दे दो, ठीक है। अब इसमें प्रमुख कारण क्या है, तो ये प्राकृतिक कारण, प्राकृतिक कारण भी इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। जैसे चक्रवात, जैसे चेन्नई और हैदराबाद में ऐसा हुआ था, साथ में चरम जलवायु घटना के कारण क्या हो रहा है, अत्यधिक वर्षा हो रही है। अभी जैसे आप कहीं देख लो, पूरे भारत में देखोगे नगरों में विशेषकर ज्यादा जो वर्षा हो रही है वो चरम जलवायु घटनाओं इनकी वजह से हो रही है। तो एक प्राकृतिक कारण भी हमने दिया है इसमें। साथ में आप शहरी बसावट को देख सकते हैं, जैसे गुरुग्राम का एग्जाम्पल देखिए वो बता दिया, ठीक है। और शहरी आधारभूत ढांचा कमजोर है, इसके कारण क्या, वही बात है, जनसंख्या वृद्धि, शहरीकरण, औद्योगिकरण, इंफ्रास्ट्रक्चर पर दबाव है वहां पे ना, बहुत सारे संकट देखने को मिल रहे हैं। तो इसके कारण क्या हो रहा है, आधारभूत ढांचा चरमरा गया थोड़ा सा। और फिर ये स्पंज सिटी नहीं है तो पानी का वाटर लॉगिंग या जो जल भराव जल्दी होने लगता है, ठीक है। चेन्नई का एग्जाम्पल दिया आपने। जल निकासी का संकट है, जैसे आ, क्या होता है मुंबई में नगर निगम जो वहां का महानगर निगम जो भी है वो दक्षिण पश्चिम मानसून आने से पहले जितने भी उनके नदी नाले हैं उनको साफ कर लेता है वो। लेकिन अब आलसी होगा या ध्यान नहीं देंगे तो क्या होगा, वो पहले से कूड़े करकट भरे रहेंगे, सही ढंग से सफाई नहीं हुई उनकी ना, वहां पे भी कुछ भ्रष्टाचार की समस्या आ सकती है। तो फिर क्या होगा, जो निकास के द्वार है वो बंद हो जाएंगे और फिर बाढ़ कहाँ आएगी, शहरों में आएगी, बस्तियों में आएगी। तो वो एग्जाम्पल देके बता सकते हो। शहरी नदी के अफवाह तंत्र का अतिक्रमण, अतिक्रमण भी कर रहे हैं श्रीनगर, बहुत सारे एग्जाम्पल है, इतने एग्जाम्पल भर दिए इनमें। शहरी प्रबंधन से जुड़ी बहु संस्थाएं की भूमिका, असफलता, जल विभाग हो गया या आपका आपदा प्रबंधन टीम हो गई, सड़क विभाग है, संचार विभाग है, सब कलेक्टिव एफर्ट नहीं लगा रहे, उनकी असफलताएं हैं। वो आप एक दूसरे पर आरोप बन रहे हैं। अभी जैसे आपने देखा होगा दिल्ली केस में कि वहां पे इन्होंने सारे के सारे आरोप किस पे मंड दिए, वो एक एसयू वाली गाड़ी थी उस पे मंड दिए कि वो गाड़ी है उसने बाढ़ ला दी। वो कितना सिस्टम है, कैसा सिस्टम, सबके आंखों में आंखों के सामने धोखा किया जा रहा है, जबकि अभी भी सब नपेंगे वहां पे। अभी सीबीआई को जैसे दिया गया, वास्तव में जो बच्चों की, जो अभी अपने बच्चों की, जो दोस्तों की जो मृत्यु हुई है, उसमें सारा का सारा मतलब उनका दोष है, क्योंकि ये बच्चे बोल रहे थे लास्ट ईयर भी वहां पानी भरा था, पंपों से निकाला जा रहा था, इन्होंने शिकायत की लेकिन उसका किया नहीं कुछ। मतलब इवन स्टेक होल्डर की बात करें, सबसे बड़े स्टेक होल्डर कोचिंग वाले भी जिम्मेदार है, सारा सिस्टम जिम्मेदार है, बच्चों की उसमें कोई गलती नहीं है। हाँ, बच्चों को बस थोड़ा सा सावधान अब हो जाना चाहिए कि पहले हम थोड़ा सा इतना ध्यान नहीं देते इन चीजों को लेकर। अभी जैसे घटना सामने आ रही है तो अलग अलग वीडियो आ रहे हैं कि किसी को करंट पहले लग चुका था, किसी के साथ दुर्घटना हो रही है, अभी रिसेंटली मतलब बच्चे तनाव में आके सुसाइड भी कर रहे हैं। तो थोड़ा सा बच्चों ये ध्यान रखो यार, मतलब जीवन को मुझे ऐसा लगता है कि जीवन की खुशियां सबसे ऊपर रखो। इससे फर्क नहीं पड़ता कि आपका जर्नी कैसी रहती है, सफलता या असफलता, फर्क ही नहीं पड़ता है। फर्क इसका बात का पड़ता है कि आप कितने जुझारूपन है आप में, कितनी क्षमताएं हैं जल्दी सी चीजों से बाहर निकलने की, है ना। मैं अपना अपना भी देखता हूँ, जैसे एक लंबा दौर मुझे चला गया पढ़ते पढ़ते, है ना, नहीं सफलता मिली, कोई सरकारी जॉब नहीं लगा, साथ वाले सब सरकारी नौकरी लग गए, लेकिन जब अपने छक्का लगाया ना एक ही बॉल पे, तो आज सबसे आगे निकल गए, है ना। कोई फर्क नहीं पड़ता किसी भी चीज से, फाइनेंशियल से, परिवार से, किसी भी चीज से हम कमजोर नहीं है, किसी भी चीज से। सब लोग जानते हैं, पहचानते हैं, अच्छे अच्छा व्यवहार करते हैं, उनसे भी आगे निकल गए, जो सिविल सेवक बन गए उनसे भी आगे हैं आज के दिन में, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मेरा नजरिया तो ये खुशी को प्राथमिकता देनी है, मुझे बहुत ज्यादा पैसे नहीं कमाने लाइफ में, इतना कि नॉर्मल चल जाए लाइफ, बहुत ज्यादा तनाव नहीं लेना है, खुशियों के साथ जीवन जीना है, कोई ज्यादा वो वो नहीं है। हाँ, UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, हो जाए तो बढ़िया है, नहीं हो तो रोना नहीं है। जैसे मेरा इतने एफर्ट के बावजूद भी कई कमी रहेगी, नहीं हो पाता है तो मैं रोना नहीं है, मैं तो आजाद महसूस करूंगा कि यार इस चक्कर से आजाद हो गए, <laughs> टेंशन फ्री हो गए। तो ये चीजें मैं थोड़े से प्रैक्टिकल वाले भी बता देता हूँ। तो इनकी क्या क्या समस्या है वो बता दी हमने, और साथ में एक मैप भी बना दिया हमने, और कैसे हम शहरी बाढ़ के प्रभाव जो हुए हैं उनका जैसे क्या क्या नुकसान होता है, इसके समाधान भी बताने। थोड़ा समाधान पार्ट और बड़ा आ सकता था, मैंने ज्यादा टाइम कहाँ खपा दिया, थोड़ा मैप भी ज्यादा बड़ा बना दिया और इस पे ज्यादा कर रहा था कि कहाँ कहाँ समस्या है, लेकिन ठीक है अब वो हम समझ आएंगे फिर, है ना। तो शहरी बाढ़ के जो प्रभाव है वो तो वैसे भी साथ साथ आगे थे, साथ में यहाँ पे और बता दिए, जैसे आर्थिक नुकसान, मुंबई को दस वर्षों में हजार करोड़ से ज्यादा नुकसान हुआ है, हजार क्या बहुत ज्यादा करोड़ों का नुकसान हुआ है। बेंगलुरु को दो तीन साल में ऐसा बताया गया कि वहां शहरी बाढ़ के कारण ढाई सौ करोड़ का नुकसान हो गया था, है ना। चेन्नई को ऐसा नुकसान हो गया। नहीं, आर्थिक हमारे शहर आर्थिक वो बोलते हैं ना रीढ़ की हड्डी हमारे शहर, और वही जब जर्जरा रहे हैं तो फिर कहाँ का फिर अब जीडीपी जो फाइव ट्रिलियन सेवन ट्रिलियन होगा, थोड़ा इस बात को सोचो ना कि कितना नुकसान हो रहा है। फिर यातायात व्यवस्था कितना संकट होता है, कोई किसी को हॉस्पिटल में जाना हो, कहाँ जाना हो, सब यहाँ पे मानव की क्षति, मानव व जीवों को नुकसान होता है। अभी देखो हाल ही में दिल्ली में यूपीएससी एस्पिरेंट के साथ जो घटना घटी है, है ना, यहाँ पे थोड़ा हाल ही में दिल्ली में यूपीएससी एस्पिरेंट की आ, या एस्पिरेंट के साथ दुर्घटनाएं, इसको लिख सकते हो, थोड़ा सही नहीं लिखा है यहाँ, एस्पिरेंट के साथ दुर्घटनाएं यहाँ पे छूट गया था, ठीक है, यूपीएससी एस्पिरेंट हाल ही में दिल्ली, हाँ ठीक है। तो फिर इसका समाधान पार्ट क्या हो सकता है? समाधान पार्ट थोड़ा और अच्छा आ सकता था, टाइम मुझे देना चाहिए था इस पे। तो जैसे विकास के साथ साथ हमें क्या करना है, आपदा प्रबंधन करना है। इसमें एग्जाम्पल सबसे ज्यादा देखा होगा आपने, शहर में देखा होगा कि कल ही नई सड़क बनी है ना, नई सड़क बनी तो दूसरे दिन जो संचार वाले आएंगे, विभाग वाले, वो उसको गड्ढा खोद के, या पानी विभाग वाले आएंगे उस सड़क को तोड़ के नया जाल बिछाएंगे। यार आप नहीं देखते कि कितना दुरुपयोग हो रहा है संसाधनों का, आपस में उनकी अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है एक दूसरे की कि भाई सड़क वाले को पहले पूछ लेना चाहिए था कि यहाँ पे अभी क्या होना बाकी है, भाई अभी लाइनें बिछनी है यहाँ पे पानी वाली या केबल वाली। <laughs> तो कितना बेकार है, कितना संसाधनों का दुरुपयोग करते हैं, आपस में एक दूसरे से लड़ते रहते हैं वो, उनमें कलेक्टिव एफर्ट नहीं है। और एक चीज और होता है, जैसे सड़क बना रहे हैं तो नालियां भी तो साथ में बननी चाहिए ना, ताकि पानी का फ्लो सही रहे। जो आपदा प्रबंधन या दूसरा डिपार्टमेंट है कोई भी है ना, वो भी वहां रहे साथ में। जैसे जापान का मॉडल इसमें बता सकते हैं कि वहां सुरंगों से उन्होंने ऐसा किया, चीन का स्पेन सिटी का मॉडल हम बता सकते हैं, ऐसा करके ना कई सारे मॉडल भी आने चाहिए। लास्ट में एक अच्छा निष्कर्ष लिख दो, ठीक है। और देखा जा सकता है कि हमारे शहर, हमारे देश की क्या आर्थिक तंत्र का केंद्र बिंदु है, इसलिए बाढ़ आदि के कारण देश की अर्थव्यवस्था व मानव संसाधन को काफी क्षति पहुंचती है, ठीक है। जो मानव संसाधन अभी हमारे जो कम्युनिटी के दोस्त हैं उनके साथ क्षति पहुंची है, है ना। तो वही बात है, चीजें थोड़ा समझने की और करने की है ना।